गुड मॉर्निंग बच्चों, मेरा नाम डॉक्टर अनुजा त्रिपाठी है। यहाँ पर हम Thakur publication की तरफ से आपके लिए जो राजस्थान के सेकेंड सेमेस्टर बीए के बच्चे हैं जिनका अभी एग्जाम शेड्यूल हो चुका है, उनके लिए फुल बुक रिव्यू लेके आए हैं रिवीजन, जिसमें हम आपको इस रिवीजन के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता बताएंगे जो आपके एग्जाम के पर्पज से आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। तो यहाँ पर बने रहिए फुल बुक वीडियो में हमारे साथ। तो हम शुरू करते हैं। हमारी जो पहली यूनिट है, पहली इकाई, वो है सामाजिक संरचना और सामाजिक व्यवस्था। तो सामाजिक संरचना, संरचना किसी भी चीज की बनावट या आकृति से उसका अर्थ लिया जाता है। यहाँ पर हम समाज की संरचना की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम समाज की क्या आकृति होती है, बनावट होती है, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले समाजशास्त्र में सामाजिक संरचना शब्द का जो प्रयोग किया था वो हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था। सामाजिक संरचना का अर्थ समाज की बनावट या ढांचे से जुड़ा होता है, और जिस प्रकार किसी भी शरीर की बनावट या ढांचा होता है उसी प्रकार से समाज की संरचना होती है। तो सामाजिक संरचना हमारे समाज की विभिन्न क्रमबद्ध इकाइयां, जिसमें परिवार हो गया, संस्थाएं हो गई, संघ, मूल, पद, ये सब सामाजिक संरचना के अंतर्गत आते हैं और मिलकर एक समाज की संरचना का निर्माण करते हैं। रेडक्लिफ ब्राउन ने भी structure and function in primitive society इस पुस्तक में भी उन्होंने सामाजिक संरचना का एक व्यवस्थित या क्रमबद्ध उल्लेख किया है, और साथ ही साथ सामाजिक संरचना की धारणा को स्पेंसर द्वारा जो उन्होंने जो उनकी खुद की पुस्तक है प्रिंसिपल ऑफ सोशियोलॉजी, इसमें उन्होंने इसके बारे में बताया है। रोजर ने इसे परिभाषित करते हुए कहा है कि सामाजिक संरचना का अर्थ विभिन्न सामाजिक इकाइयों के तुलनात्मक रूप से स्थिर और प्रतिमानित संबंधों से है। साथ साथ मजुमदार और मदान ने भी इसको परिभाषित करते हुए कहा है कि पुनरावृत्तियों एवं सामाजिक संबंधों के तुलनात्मक स्थायी पक्षों से सामाजिक संरचना का निर्माण होता है। तो सामाजिक संरचना के प्रमुख तत्व, तो रेडक्लिफ ब्राउन ने यहाँ दो इन्हें दो प्रमुख तत्वों में बांटा है, जिसमें आंतरिक और बाह्य। जो संरचना है उसमें सामाजिक मूल्य, सामाजिक संस्थाएं, सामाजिक प्रक्रियाएं, सामाजिक अंतःक्रियाएं, इनको शामिल किया गया है। जबकि जो बाह्य संरचना है उसमें आकार या सामाजिक रचना तंत्र के बारे में बताया है। इसे हम सामाजिक क्रिया तंत्र भी कहते हैं। वही पार्सन्स ने प्रतिमान प्रणाली, प्रस्थिति प्रणाली, शासकीय प्रणाली और प्रतिबंधित प्रणालियों को इसमें शामिल किया है। तो रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना के जो तत्व हैं, रेडक्लिफ ब्राउन ने सामाजिक संरचना के तत्व बताए हैं। उन्होंने इसको फर्स्ट है इसका सामाजिक आकार की।
वह तत्व जो सामाजिक संरचना के बाहरी आकार का निर्माण करते हैं वह सामाजिक आकार की कहलाता है। ठीक है, जो बाहरी संरचना को बताते हैं उसको हम सामाजिक आकारिकी कहते हैं। इसके अंतर्गत विभिन्न समूह, श्रम, श्रम विभाजन, भाषा और व्यक्तियों का समूह, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। फिर है उन्होंने सामाजिक क्रिया तंत्र। सामाजिक क्रिया तंत्र क्या है इसके बारे में बताया है कि व्यक्ति और समूह के संबंधों को व्यवस्थित करना। ठीक है, व्यक्ति और समूह के मध्य जो संबंध है उनको व्यवस्थित करना और उनको नियंत्रण में रखना, ये सब सामाजिक संरचना के तत्व होते हैं, जैसे नैतिकता, धर्म, कानून, सरकार और शिक्षा। दूसरा पॉइंट है हमारा सामाजिक क्रिया तंत्र। सामाजिक क्रिया तंत्र क्या है? व्यक्ति और समूह के संबंधों को व्यवस्थित करना इसके अंतर्गत आता है और इस साथ ही साथ इनको नियंत्रित करना भी। जैसे ये तत्व कौन से हैं? नैतिकता, धर्म, सरकार, कानून और शिक्षा इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है सामाजिक अंतरक्रियाएं। व्यक्ति के मध्य होने वाली अंतरक्रियाएं सामाजिक संरचना का एक महत्वपूर्ण तत्व है। इन्हीं अंतरक्रियाओं के माध्यम से दो व्यक्तियों के बीच परस्पर संबंध स्थापित होते हैं, जिसके अनुसार वो कार्य करते हैं या क्रियाकलाप करते हैं। ठीक है, अंतरक्रियाओं के माध्यम से ही सामाजिक संरचना के निर्माणकर्ता इकाइयां परस्पर भिन्न भिन्न कार्य करती हैं। नेक्स्ट आता है परिस्थिति तथा भूमिका। एक सामाजिक संरचना में समूह और व्यक्ति की परिस्थिति ही। नेक्स्ट आता है परिस्थिति और भूमिका। एक सामाजिक संरचना में समूह तथा व्यक्ति के रूप में सभी इकाइयों की परिस्थिति निर्धारण की जाती है, निर्धारित होती है। नेक्स्ट आता है सामाजिक मूल्य। ठीक है, तो व्यक्तियों द्वारा समाज में सामाजिक संबंध स्थापित किए जाते हैं और यह पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं होते हैं। इनमें कुछ ना कुछ आ, किसी ना किसी चीज के माध्यम से इनको नियंत्रण में रखा जाता है और वो माध्यम है सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और नैतिक। ये सभी मूल्य नियंत्रित करने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट है सामाजिक संस्थाएं। सामाजिक संस्थाएं एक नियम व कार्यबद्ध प्रणाली है जो सामाजिक संबंधों को व्यवस्थित करने के साथ साथ व्यक्ति को अपनी आवश्यकताओं की को पूरी करने के तरीकों के बारे में स्पष्ट करती है। नेक्स्ट है पार्सन्स के अनुसार सामाजिक संरचना के तत्व। यहाँ पार्सन्स ने भी सामाजिक संरचना के तत्वों को बताया है, जिसमें उन्होंने प्रतिमान प्रणाली, सामाजिक प्रतिमान प्रणाली समाज के आदर्शों और मूल्यों को एक साथ प्रस्तुत करती है। ठीक है, लोग इन प्रतिमानों को महत्वपूर्ण मानते हैं और व्यक्ति समाज के स्वीकृत प्रतिमानों के अनुरूप ही अपनी भूमिका का निर्धारण करता है। ठीक है, तो प्रतिमान जो वैल्यूज होते हैं उसी के अकॉर्डिंग इंसान या मानव समाज में रहने वाला व्यक्ति जो है वो अपनी भूमिकाओं का निर्वहन करता है। नेक्स्ट आता है परिस्थिति प्रणाली। परिस्थिति प्रणाली वह प्रणाली व्यक्तियों की परिस्थिति और भूमिकाओं को संदर्भित करती है। समाज के सदस्यों को उनकी सामाजिक परिस्थिति, क्षमता, योग्यता, अनुभव और कौशल इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट आता है प्रतिबंधित प्रणाली या शास्त्रीय प्रणाली। प्रत्येक समाज में समाज के द्वारा स्वीकार्य कुछ कानून व नियम है। सदस्यों की सदस्य इसमें सदस्यों से अपेक्षा की जाती है कि वो इन प्रतिमान मूल्य और कानून के अनुसार ही कार्य करेंगे। नेक्स्ट आता है अपेक्षित प्रतिक्रिया। अपेक्षित प्रतिक्रिया प्रणाली व्यक्तियों को सामाजिक व्यवस्था में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करती है, जिससे वो साम, सामाजिक संरचना को गति प्रदान करें। ठीक है, जब समाज का प्रत्येक व्यक्ति सामाजिक व्यवस्था में पार्टिसिपेट करता है, भाग लेता है, तो संरचना खुद ब खुद विकसित होती है और बढ़ती है। नेक्स्ट है क्रिया प्रणाली। क्रिया मूल कारक है जो सामाजिक संबंधों के जाल को बुनती है। क्रिया का मतलब यहाँ काम से लिया गया है, क्योंकि जब व्यक्ति परस्पर आंतरिक क्रियाओं द्वारा ही संबंधित होता है और कार्य अपने कार्यों के द्वारा ही एक दूसरे से जुड़ा होता है। ये क्या है? ये सामाजिक संबंधों के को एक जाल की तरह बुनने बुनने का कार्य करती है और सामाजिक संरचना को गति प्रदान करती है। नेक्स्ट है सामाजिक संरचना के प्रकार। तो सबसे पहला इसमें आता है सार्वभौमिक अर्जित संरचना के अंतर्गत सामाजिक मूल्य जो सार्वभौमिक होते हैं, हर जगह होते हैं और प्रत्येक अवधि या प्रत्येक सम, किसी मतलब हर समय समाज को वे स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। जैसे कुशलता और बुद्धिमानी, ये सार्वभौमिक गुण के अंतर्गत आता है। ये समाज में व्यक्ति, जो मानव समाज है उसमें हर समाज में दिखाई देते हैं। सार्वभौमिक प्रदत्त संरचना, ये सामाजिक संरचना में आदर्शों को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। इसमें बदलाव आदर्श परिस्थितियों के अनुसार ही होता रहता है। ठीक, परिस्थितियों के अनुसार ही इसमें चेंजेस होते रहते हैं। विशिष्ट अर्जित संरचना क्या है? ऐसी सामाजिक संरचना जो पारलौकिक मूल्यों को इसमें सबसे ज्यादा महत्व दिया जाता है पारलौकिक मूल्यों का। पार्सन्स ने इसके अंतर्गत प्राचीन भारतीय सामाजिक संरचना को शामिल किया है और ऐसी सामाजिक संरचना में गांव, वंश, परंपरा, रीति रिवाज ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट आता है प्रदत्त सामाजिक विशिष्ट प्रदत्त संरचना, ये इसमें नैतिकता, रक्त संबंध और स्थानीय समुदाय को सबसे अधिक महत्व दिया गया है और यह सामाजिक संरचना व्यक्तिगत गुणों को सबसे ज्यादा महत्व देती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा संस्था एवं सामाजिक व्यवस्था। संस्था संस्था किसी कार्य पद्धति, कार्य प्रणाली व नियमों को एक व्यवस्थित रखने के लिए की संरचना है, संस्था के रूप में कार्य करती है। यह दिखाई नहीं देती, अमूर्त होती है और यदि इसे संक्षेप में हम समझें तो यह व्यवहार की स्थापित कार्य प्रणालियों या नियमों की एक समग्रता है। समाज में प्रत्येक संगठन पर कुछ मान्यता प्राप्त स्थापित नियम, रीतियां, प्रथाएं, इन सब पर आधारित होते हैं और इन्हीं नियमों और प्रथाओं को ही हम संस्था कहते हैं। संस्था शब्द का सबसे पहला सर्वप्रथम प्रयोग एक अवधारणा के रूप में हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा स्वयं की पुस्तक प्रथम सिद्धांत में किया गया था। ये जो आप ब्लैक में बोल्ड में देख रहे हैं और तो ये क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, तो इस पर आप जरूर ध्यान दीजिए। इसके अंतर्गत संस्था मनुष्य के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए नियम एवं कार्य प्रणाली की व्यवस्था करता है और संस्था को समाज द्वारा कार्य करने की मान्यता प्राप्त एक निश्चित ढंग भी कहा जाता है। संस्था की विशेषता विशेषताएं जो हैं उसमें स्थायित्व, प्रतीक, इसमें स्थायित्व होता है, इसके कुछ सिंबल्स होते हैं, प्रतीक होते हैं, परंपराएं इसके अंतर्गत आती हैं, सांस्कृतिक करण और सुस्पष्ट उद्देश्य। साथ ही साथ संस्था का जो उद्देश्य होता है वो एकदम स्पष्ट होता है और संस्था का एक इकाई के रूप में कार्य करना, प्रत्येक संस्कृति व्यवस्था में अनेक संस्थाएं पाई जाती हैं जिसके द्वारा मनुष्य की मौलिक आवश्यकताओं को पूरा किया जाता है। इसलिए हैमिल्टन ने संस्था को सामाजिक रीति रिवाजों का एक गुच्छा कहा है। ठीक है, तो ये एक क्वेश्चन आ सकता है कि सामाजिक रीति रिवाजों का गुच्छा किसने कहा है, तो हैमिल्टन ने संस्था को सामाजिक रीति रिवाजों का एक गुच्छा कहा है। ये सब हमारे ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत आ सकते हैं। नेक्स्ट है संस्था के कार्य एवं महत्व। संस्थाएं व्यक्ति की समस्याओं के समाधान, समाज को नियंत्रण में, मतलब व्यक्ति, संस्था जो है व्यक्ति की समस्याओं का समाधान करने में, साथ ही साथ समाज को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साधारण संस्था के कार्य महत्व को निम्नलिखित रूपों में स्पष्ट किया जा सकता है। यहाँ पर हम संस्था के जो कार्य या महत्व हैं उसको एक डायग्राम के माध्यम से समझा सकते हैं, देख सकते हैं आप। तो संस्था के कार्य, मानवीय सबसे पहले क्या है? मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति संस्था के द्वारा होती है। सामाजिक अनुकूलन में सहायक, ठीक है, समाज में किस तरह से व्यक्ति कार्य करता है, किस तरह से सामंजस्य बिठाया जाता है, इसके बारे में यहाँ बात की गई है। परिस्थिति और भूमिका का निर्धारण, समाज में व्यक्ति की परिस्थिति, और परिस्थिति मतलब जो उसकी स्थिति होती है समाज में, कोई पद होता है और उस पद के ही अकॉर्डिंग उसकी भूमिका का निर्धारण होता है। सामाजिक नियंत्रण में साधन, साथ ही साथ मार्गदर्शन करना, आगे कैसे हम कार्य कर सकते हैं, और संस्कृति के वाहक और कार्यों को सरल बनाना, ये सब इसके कार्य या महत्व के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है सामाजिक व्यवस्था का अर्थ और परिभाषा। अब हम यहाँ बात कर रहे हैं व्यवस्था की, तो कुछ समाजशास्त्रियों का कहना है कि समाज को एक व्यवस्था के रूप में देखा जा सकता है तथा उसका विश्लेषण भी किया जा सकता है, ऐसा कुछ समाजशास्त्रियों का मानना है। सामाजिक व्यवस्था वह चरण है जिसमें विभिन्न इकाइयां समाज का निर्माण करती हैं और एक दूसरे के साथ जुड़कर कार्य करती हैं। साथ ही साथ संबंधों के आधार पर संस्कृति प्रणाली के अंतर्गत उचित संतुलन की स्थिति को भी बनाती है, जिसमें व्यक्तियों के सामाजिक संबंध व्यवहारों का नियंत्रण विभिन्न संस्थाओं के द्वारा निर्देशित होता है। मैकाइवर और पेज ने इसको परिभाषित करते हुए कहा है कि समाज स्वयं एक व्यवस्था है। यह प्रच, प्रचलनों, कार्यविधियों, प्रभुत्व, आपसी सहयोग और विभिन्न समूहों और श्रेणियों के नियंत्रण व मानव व्यवहार को नियंत्रित करती है। सामाजिक व्यवस्था के आवश्यक तत्व, प्रोफेसर चार्ल्स पी लूमिस ने सामाजिक व्यवस्था के नौ तत्व बताए हैं जो इंपॉर्टेंट है, जिसके अंतर्गत विश्वास और ज्ञान, भावनाएं, लक्ष्य, उद्देश्य और आवश्यकताएं, इसके आदर्श नियम, शक्ति, परिस्थिति, सुविधाएं, भूमिकाएं और मान्यताएं इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट आता है सामाजिक समूह। सामाजिक समूह क्या है? नियमित रूप से आपस में मिलने वाले व्यक्तियों का कुछ आ, समूह के रूप में आ, वो फॉर्म हो जाता है या बन जाता है। जब हम कुछ लोग एकत्र होते हैं, वैसे तो हम समूह को परिभाषित करते हैं कि दो या दो से अधिक लोग हैं तो वहां पे समूह उसको हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे आपस में मिलने वाले व्यक्तियों के इसका अर्थ है संगठन से है, इसके द्वारा सामाजिक प्राणियों के मध्य सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। समाज की मूलभूत इकाइयां होने के कारण समूह में समाज का अस्तित्व मूर्त रूप में होता है। ठीक है, समाज में इसका अस्तित्व क्या है, मूर्त रूप में दिखाई पड़ता है और प्रत्येक वैयक्तिक समूह को सामाजिक समूह नहीं कहा जा सकता। ठीक है, जैसे बस, बाजार, रेल या स्टेशन, यहाँ पर क्या है कि लोगों का समूह तो रहता है, लेकिन चूंकि उनके अंतर्गत बहुत ज्यादा आंतरिक क्रियाएं नहीं होती है, जिससे हम उसको सामाजिक समूह नहीं कह सकते। ठीक है, समूह जहां पर दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच आंतरिक क्रियाएं होती हों उसे हम समूह कह सकते हैं। मैकाइवर और पेज के अनुसार समूह से हमारा तात्पर्य व्यक्तियों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो सामाजिक संबंधों के कारण एक दूसरे के समीप हो। यहाँ इन्होंने भी संबंधों को महत्वपूर्ण माना है जिसके आधार पर वो एक दूसरे के करीब हो और कुछ कार्य होते हो। समूह की विशेषताएं, समूह की विशेषताओं में पारस्परिक संबंध जिसकी हम अभी बात कर रहे थे, हित और उद्देश्यों में समानता, क्योंकि जब उद्देश्य एक समान होंगे तो वहां पे ही एक समूह बनेगा। एकता की भावना, वी फीलिंग, सापेक्षिक स्थायित्व, समूह के समान आदर्श नियम, ठीक है, समूह के जो नियम होते हैं वो सभी के लिए समान होते हैं। कार्य विभाजन, सबके कार्य अलग-अलग होते हैं। ये ऐच्छिक सदस्यता, मतलब यहाँ पे हम अपनी इच्छा के अनुसार उस समूह से जुड़कर कार्य कर सकते हैं और इसके अलावा हम उस ग्रुप को छोड़ के दूसरे समूह में भी जा सकते हैं। सामाजिक पहचान और हम की भावना, ठीक है, तो ये समूह की विशेषताएं हैं। चाहे समूह का वर्गीकरण, समूह के वर्गीकरण व्यक्तियों के एक दूसरे के प्रति विचार, भाव तथा दृष्टिकोण के आधार पर समूह को कई भागों में बांटा जा सकता है। जैसे मैकाइवर एंड पेज ने इसका वर्गीकरण किया है। क्षेत्रीय समूह, क्षेत्रीय समूह के अंतर्गत क्या आते हैं? गांव, पड़ोस, जनजाति, समुदाय, नगर, ठीक है, जिसके सदस्य एक निश्चित क्षेत्र के अंतर्गत रहते हुए संबंधों की स्थापना करते हैं उसे क्षेत्रीय समूह कहते हैं। नेक्स्ट आता है हितों के प्रति चेतना या अनिश्चित संगठन वाले। ये समूह वे हैं जिनके सदस्य सामूहिक हित के लिए बहुत ज्यादा जागरूक होते हैं और अपने समूह को लाभ पहुंचाने के लिए यह इन समूहों के सदस्य दूसरे समूहों का अहित करने में भी संकोच नहीं उठाते। ऐसे समूह के सभी सदस्यों की मनोवृत्तियां एक जैसी होती है, सोचने का ढंग एक जैसा होता है, जैसे श्रमिक वर्ग या एक कोई विशेष जाति या प्रजाति समूह इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट आता है निश्चित संगठन वाले समूह। इन समूहों का संगठन निश्चित प्रकृति का होता है तथा इनका विकास धीरे-धीरे होता है और समूहों के सदस्य अपने समूहों की सदस्य, सॉरी, अपने समूह की सदस्यता के प्रति बहुत ज्यादा जागरूक होते हैं और इसके बाद वह समूह को दो प्रमुख भागों में हम विभाजित कर सकते हैं, जिसमें पहला है केवल सीमित हितों की पूर्ति जहां पे होती है, ठीक है, और दूसरे जैसे परिवार, पड़ोस इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है गिडिंग्स का जो वर्गीकरण है, उन्होंने जननिक समूह, इसमें प, ये परिवार, इसके अंतर्गत परिवार आता है जिसमें व्यक्तियों का जन्म होता है जो कि उसकी इच्छा पर निर्भर नहीं होता है।
और इकट्ठे समूह, इकट्ठे समूह यह एक ऐच्छिक समूह होते हैं जिसमें व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार शामिल होता है और जब उसका कार्य पूरा हो जाता है तो वो अपनी इच्छा से वहां से हट के किसी दूसरे समूह में हिस्सा बन जाता है। प्राथमिक समूह, प्राथमिक समूह को चार्ल्स हर्टन कूले का ने एक ऐसे समूह से, से के बारे में वर्णित किया है जिसके सदस्य के मध्य आमने सामने के प्रत्यक्ष संबंध हो। तो ये प्राथमिक समूह के अंतर्गत आते हैं। आमने सामने के प्रत्यक्ष संबंध मतलब वो कहीं बाहरी संबंधों से जुड़े ना हो बल्कि आमने सामने के संबंध हो। जैसे इसमें क्या आता है, इसमें आते हैं इसके अंतर्गत मित्र, साथी, परिवार, मिलने और इसके अंतर्गत जो मिलने वाले लोग होते हैं रिलेटिव, ये सब प्राथमिक समूह कहलाते हैं। कूले ने कहा है कि प्राथमिक समूहों से हमारा जो तात्पर्य है उन समूहों से है जिसमें सदस्यों के बीच आमने सामने के घनिष्ठ संबंध हो, पारस्परिक सहयोग की ये प्रमुख विशेषता इसमें पाई जाती है। प्राथमिक समूह की विशेषता क्या है? शारीरिक निकटता, इसका आकार छोटा होता है और उद्देश्य एक जैसे होते हैं, वैयक्तिक संबंध होते हैं आपस में और प्राथमिक नियंत्रण होता है। द्वितीयक समूह, द्वितीयक समूह किसे कहते हैं? तो द्वितीयक समूह वह है जो प्राथमिक समूह की विशेषताएं जहाँ पे नहीं पाई जाती, ठीक है। तो प्राथमिक समूह में कौन कौन सी विशेषता है कि निकटता का संबंध है, घनिष्ठ संबंध है, तो ये यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। ये समूह प्राथमिक समूहों की तुलना में आकार में बड़े होते हैं और इनके सदस्य एक दूसरे से बहुत दूर रहकर भी बातचीत कर सकते हैं। <coughs> जैसे यहाँ पर क्या है कि समूह के सदस्यों के बीच प्रत्यक्ष संबंध नहीं पाए जाते या आवश्यक नहीं होता है। इनके जो संबंध जुड़े होते हैं वो टेलीफोन द्वारा, डाक द्वारा, इन सब के माध्यम से या संचार के विभिन्न माध्यमों द्वारा स्थापित होते हैं, फोन द्वारा। तो उदाहरण के लिए वर्तमान समाज में श्रमिक संघ या राजनैतिक दल इसके अंतर्गत आते हैं। कूले ने इन्हें परिभाषित करते हुए बताया है कि यह वे समूह हैं जिसमें घनिष्ठता और प्राथमिकता, प्राथमिक विशेषताओं का पूर्ण अभाव होता है। द्वितीयक समूह की विशेषताएं क्या है? जैसा कि यहाँ से ही हमें पता चल रहा है कि बड़ा आकार, इसका आकार बड़ा होता है, अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष एवं अवैयक्तिक संबंध, आमने सामने के संबंध नहीं होते हैं, ऐच्छिक सदस्यता होती है, स्थायित्व की कमी होती है और इसमें परिवर्तनशीलता पाई जाती है। है हमारा टॉपिक परिस्थिति, ठीक है। तो परिस्थिति और भूमिका के, के को के बारे में बताते हुए रॉल्स लिंटन ने 1936 में कहा है, जिसकी उन्होंने रॉल्स लिंटन ने 96, 1936 में इसकी अवधारणा प्रस्तुत की थी कि प्रत्येक सामाजिक सांस्कृतिक व्यवस्था में व्यक्ति का स्वयं का एक स्थान या पद निश्चित होता है और उसी पद के अकॉर्डिंग उसकी जो भूमिका होती है। तो समाजशास्त्रीय दृष्टि से इस निश्चित स्थान या पद के को ही परिस्थिति कहा जाता है। परिभाषाएं अलग अलग दी गई हैं, जिसमें हम यहाँ ऑगबर्न एंड निमकॉफ ने जो परिभाषा दी है उसके बारे में बात करते हैं। परिस्थिति की सरल परिभाषा है कि परिस्थिति वह पद है जो समूह में व्यक्तियों के पद का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। और वियर स्टेट के अनुसार परिस्थिति संस्थात्मक भूमिका है। तो प्रदत्त परिस्थिति और अर्जित परिस्थिति, प्रदत्त परिस्थिति जो हमको मिली होती है और अर्जित परिस्थिति जो हमने अर्जित की होती है, समाज में अपना एक स्थिति को निर्धारण किया होता है, उसके उसकी यहाँ बात की जा रही है। प्रदत्त परिस्थिति में प्रदत्त परिस्थिति का निर्धारण व्यक्ति की आयु, लिंग, जाति आदि के आधार पर होता है और जो अर्जित परिस्थिति है उसका निर्धारण व्यक्ति के गुणों के आधार पर, उसकी क्षमताओं या योग्यताओं के आधार पर होता है। नेक्स्ट आता है प्रदत्त परिस्थिति में परिवर्तन आसान नहीं होता है, ठीक है। जो हमें समाज द्वारा प्रदत्त परिस्थिति जो हमारी होती है उसमें हम जल्दी चेंजेस नहीं कर सकते हैं, जबकि यह अर्जित परिस्थिति परिवर्तनशील होती है क्योंकि इसका जो आधार है वो व्यक्तिगत गुणों पर आधारित होता है। प्रदत्त परिस्थिति का अधिकार क्षेत्र अस्पष्ट होता है और इसमें अर्जित पद में व्यक्ति का अधिकार क्षेत्र, पद और उसकी भूमिका स्पष्ट रूप से बताई जाती है। यह परिस्थिति व्यक्ति को समाज में से स्वयं प्राप्त होती है, उसको मिल जाती है, ठीक है। और इसमें व्यक्ति की परिस्थिति प्रतिस्पर्धा, मतलब यहाँ पे वो बहुत ज्यादा प्रतियोगिताएं होती हैं जिसके जिसमें वो पार्टिसिपेट करके उस परिस्थिति को अर्जित करता है। इसका महत्व परंपरागत समाज में अधिक पाया जाता है प्रदत्त परिस्थिति का, और यह जो अर्जित परिस्थिति है वो आधुनिक समाज के लिए महत्वपूर्ण मानी गई है। भूमिका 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 का अर्थ कार्य से लिया जाता है तथा इसका निर्धारण व्यक्ति की परिस्थिति या पद के माध्यम से होता है, क्योंकि जो अर्जित परिस्थिति होती है तो अर्जित परिस्थिति में उस व्यक्ति की स्थिति समाज में वो किस पद पे है उसके बारे में बात किया जाता है और उसी पद से जुड़ी हुई उसके कुछ रोल होते हैं। भूमिका और परिस्थिति परस्पर एक दूसरे से संबंधित होते हैं और इन्हें एक दूसरे से अलग नहीं समझा जाता। सामाजिक पद विशेष रूप से जुड़े विशिष्ट कर्तव्यों, अधिकारों के इर्द गिर्द संगठित व्यवहारों के विन्यास को भी भूमिका कहते हैं। डेविस ने कहा है भूमिका किसी भी व्यक्ति द्वारा अपनी परिस्थिति की आवश्यकताओं के अनुसार संपन्न किया जाने वाला कार्य है। नेक्स्ट आता है हमारा जो टॉपिक है संस्कृति। तो जीवन की प्रणाली संस्कृति है। संस्कृति उस विधि का प्रतीक है जिसके आधार पर हम सोचते हैं, समझते हैं, हमारे क्रियाकलाप होते हैं और इसमें वो अभौतिक अमूर्त भाव तथा विचार भी सम्मिलित होते हैं, जिसे व्यक्ति एक परिवार और समाज का सदस्य होने के कारण उसे उत्तरदायित्व के रूप में प्राप्त होते हैं। संस्कृति किसी भी समाज के छोटे या बहुत सूक्ष्म संस्कार होते हैं, जिसके द्वारा लोग परस्पर संप्रेषण, विचार और जीवन के विषय में अपने ज्ञान और अभिवृत्तियों, ठीक है, को एक दिशा प्रदान करने का कार्य करते हैं। समाज वैज्ञानिकों में एक सर्वसामान्य सहमति है कि मनुष्य द्वारा प्राप्त सभी आंतरिक और बाह्य व्यवहारों के तरीके संस्कृति में के अंतर्गत आते हैं, संस्कृति में ही समाहित होते हैं। संस्कृति शब्द क्या है? सम तथा कृति दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें सम उपसर्ग का जो अर्थ होता है वो अच्छा तथा कृति शब्द का जो तात्पर्य है करने से है। अंग्रेजी शब्द कल्चर और लैटिन भाषा के कॉलर से बना, जिसका अभिप्राय जोतना अथवा भूमि पर हल चलाना होता है। बोगार्डस ने इसको परिभाषित करते हुए कहा है कि संस्कृति किसी भी समूह के कार्य करने तथा विचार करने की समस्त रीतियों को कहते हैं। संस्कृति के प्रकार यहाँ पे संस्कृति के प्रकार, टाइप्स ऑफ कल्चर, यहाँ पे ऑगबर्न एंड डब्ल्यू एफ ऑगबर्न के अनुसार संस्कृति के जो प्रकार है वो निम्नलिखित हैं, जिसमें पहला आता है भौतिक संस्कृति। भौतिक संस्कृति क्या है? इन, इनमें इसके अंतर्गत उन सभी वस्तुओं को शामिल, शामिल किया जाता है जिसे हम देख सकते हैं या अपनी इंद्रियों द्वारा उसे महसूस कर सकते हैं। अभौतिक संस्कृति के अंतर्गत जिसे हम देख नहीं सकते, जैसे परंपरा, विश्वास, ये सब हम इनको देख नहीं सकते, तो ये अभौतिक संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। संस्कृति के जो प्रमुख आयाम होते हैं उसके बारे में पहला संज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक जिसे, जिसके द्वारा हमें वो चीज महसूस होती है, जैसे देखने, देखने से, सुनने से, और इस यहाँ पर इसी को अर्थ प्रदान करने की प्रक्रिया है। जो हम देख सुनकर जिसको, जिसके बारे में जानते हैं उसे हम उसको जोड़ लेते हैं, तो इसके बारे, इसके अंतर्गत क्या आता है, जैसे नेता के कार्टून की पहचान करना, ठीक है, कार्टून के अकॉर्डिंग हम उस नेता की पहचान कर लेते हैं देखकर, और अपने मोबाइल फोन की घंटी को सुनना, सुनकर हम ये पहचान जाते हैं कि ये हमारे मोबाइल की घंटी है, तो संज्ञानात्मक इसके अंतर्गत आता है ये। नेक्स्ट है आदर्शात्मक या मानवीय। आदर्शात्मक आयाम आचरण के नियमों से जुड़े होते हैं। इसके अंतर्गत लोक रीतियां, लोकाचार, प्रथाएं, रीति रिवाज इसके अंतर्गत आते हैं और साथ साथ कानून में इसमें शामिल है। भौतिक, भौतिक आयाम के अंतर्गत भौतिक साधनों के प्रयोग से जुड़े हुए वह कार्य शामिल होते हैं जिसमें तकनीकों, औजारों, यंत्रों या भवनों और यातायात के साधनों के साथ साथ उत्पादन एवं संप्रेषण के भी उपकरण शामिल हो, जैसे फोन है, कार है।
नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है, प्रतिमान और मूल्य। तो सामाजिक प्रतिमान विश्वासों, नियमों और व्यवहारों की एक अलिखित नियम है। ये कहीं लिखित रूप में हमें प्राप्त नहीं होते, इसलिए इन्हें अलिखित कहा गया है, जिन्हें किसी विशेष सामाजिक समूह के संस्कृति के द्वारा स्वीकार, स्वीकृति मिली हुई है। प्रतिमान हमें समाज में व्यवस्था बनाए रखने और उसी के अनुसार व्यवहार करने, कार्य करने के बारे में एक अपेक्षित विचार देते हैं। जैसे हम उम्मीद करते हैं कि छात्र जो हैं वो पाठ के समय पर पहुंचेंगे और अपना काम पूरा करेंगे। किम्बल यंग ने इसे परिभाषित करते हुए कहा है कि सामाजिक प्रतिमान व्यक्ति के प्रति समूहों की प्रत्याशाएं हैं। किंग्सले डेविस ने भी समष्टि आधार पर सामाजिक प्रतिमानों का, को वर्गीकृत किया है। जैसे जनरीतियां हैं, रूढ़ियां हैं, कानून है, धर्म है, नैतिकता है, व्यवहार है, संस्था है और शिष्टाचार, फैशन, धुन, ये सब इसमें के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे कुछ जो कहना चाहिए जो इम्पोर्टेंट है उसके बारे में यहाँ बताया गया है। जैसे जनरीतियाँ, जनरीतियाँ जन या जनता की जो रीतियां होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। इस प्रकार कार्य करने के वे तरीके और रीतियां जो समाज के द्वारा प्रयोग की जाती है, अपनाई गई है, स्वीकृति है, वो जनरीतियां कहलाती। लोकाचार, लोकाचार जिसका अर्थ है प्रथा से होता है, ठीक। लोकाचार का अर्थ व्यवहार के उन सभी तरीकों से है जो नैतिकता के नियमों से प्रभावित होते हैं और शुरू से समूह द्वारा जब किसी व्यवहार को उपयोगी समझा जाता है तो वह व्यवहार जनरीतियां कहलाती है। लेकिन जब किसी जनरीति को समूह कल्याण के लिए अनिवार्य माना जाता है तब वह जनरीत लोकाचार में कन्वर्ट हो जाती है। नेक्स्ट आता है परिपाटी। एक स्वीकृति निर्धारित या सामान्य तौर पर स्वीकृति मानकों, सामाजिक मानदंडों, प्रतिमानों और अन्य प्रतिमानों का एक समूह है जो प्रथा, जो प्रायः एक प्रथा का रूप ले लेती है, ठीक है। यह विशिष्ट प्रकार की लोक रीतियां हैं और इनका कोई गहन अर्थ नहीं होता है। यह किसी भी कार्य को करने का परंपरागत तरीका है और एक सामाजिक दृष्टिकोण में परिपाटी प्रथा के अलिखित नियम के अस्तित्व को बनाए रखती है। लोगों का एक दूसरे से हाथ मिलाकर अभिवादन करना, ठीक है, तो ये परिपाटी के अंतर्गत आता है। प्रथाएं, प्रथा जनरीतियों का ही एक प्रौढ़ रूप है जो समाज द्वारा स्वीकृत दर पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होता जाता है।
ठीक है। और ये हमें अपने परिवार से, अपने बुजुर्गों से मिलता है। ये एक सुव्यवस्थित रीति होती है। वास्तव में प्रथा सामाजिक क्रिया करने की स्थापित व मान्य विधि है। समाज के ज्यादातर लोग उसी नियम के अनुसार कार्य करते हैं जो कार्य बहुत समय या बहुत टाइम से व्यवहार में चला आ रहा है। परंपराएं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होती रहती हैं। ये विचार और विश्वास के रूप में परंपराएं नियम नहीं है, बल्कि एक दिशा निर्देश है जो हमारे बुजुर्ग हमें गाइड करते हैं, उन परंपराओं के माध्यम से सिखाते हैं। और एक संस्कृति में प्रत्येक परिवार की अपनी कुछ विशेष परंपराएं होती हैं जो एक दूसरे के से, एक दूसरे से वो साझा करते हैं। कानून, ये इस प्रकार के कानून वह नियम है जिसकी शक्ति समाज को एक संगठित रूप से नियंत्रित करने का काम एक संगठित समूह के रूप में करती है। यह समूह नियम बनाने, लागू करने और उल्लंघ-, उनका उल्लंघन करने पे, उन्हें तोड़ने पर उसे उन्हें दंडित भी दे, करती है, जिसे हम सरकार कहते हैं। सामान्यतः प्रत्येक समाज में व्यक्ति को कुछ उचित और अनुचित व्यवहारों के बारे में समझाया जाता है और उसी का ध्यान में रखते हुए सांस्कृतिक लक्ष्यों का निर्धारण भी होता है और इन लक्ष्यों को एक समाज के सदस्यों द्वारा आवश्यक माना जाता है। व्यक्ति में इन लक्ष्यों को समाज में बनाए रखने के लिए त्याग की भावना पाई जाती है। यदि हम इसे संक्षेप में समझें तो सांस्कृतिक लक्ष्यों को सामाजिक मूल्य कहा जाता है। फेयर चाइल्ड ने मूल्य वे विश्वास है जिसके आधार पर मानवीय इच्छाओं की संतुष्टि की जाती है। समाज के मूल्यों के महत्व में आता है सबसे पहले व्यवहारों पर नियंत्रण। ठीक है, जो समाज में वैल्यूज हैं उसके द्वारा इंसान सोच समझ कर कार्य करता है तो वो हमारे व्यवहार को नियंत्रित करने का कार्य करते हैं। सामाजिक एकता, ये विभिन्न समूहों के बीच एकता में वृद्धि करती है और समाज में उन्हीं मूल्यों को मान्यता प्राप्त होती है जिसका विकास समाज में सामूहिक एकमत के आधार पर होता हो। व्यक्ति का मानवीकरण, मनुष्यों में मूल्यों के आधार पर मानवीय गुणों का विकास होता है। मनुष्य को एक मानव प्राणी बनाने के लिए अलग-अलग तरीके के मूल्य उसकी इच्छाओं और संवेगों को उचित ढंग से पूर्ण करते हैं। वैयक्तिक अनुकूलन में सहायक, मूल्यों का वैयक्तिक दृष्टि से सबसे मुख्य कार्य है सामाजिक दशाओं से व्यक्ति को अनुकूलित करने में सहायता प्रदान करना। वास्तव में मूल्य क्या है? समाज के प्रत्येक परिस्थिति तथा क्रिया के क्षेत्र को स्पष्ट करते हैं और इन्हीं से समाज के महत्वपूर्ण लक्ष्यों की को निर्धारित भी किया जाता है। इससे साधारण व्यक्ति यह समझ लेता है कि किस दृष्टिकोण से और किस परिस्थिति को। ये हमारी पहली यूनिट यहाँ पे समाप्त होती है और दूसरी यूनिट यहाँ पे शुरू होती है। दूसरी इकाई में समाजीकरण और सामाजिक स्तरीकरण। तो समाजीकरण क्या होता है? क्योंकि मनुष्य क्या है, सामाजिक प्राणी है, तो मनुष्य में सामाजिक गुण और विशेषताएं पाई जाती हैं जो जन्म के बाद, जो जन्म के बाद समाज में रहकर वह उन गुणों को, उन विशेषताओं को अर्जित करता है। जन्म के समय वह क्या होता है, एक शिशु के रूप में होता है जिसमें जैविकी विशेषताएं और जैविकी गुण होते हैं। यह जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली एक प्रक्रिया है और प्राणी से सामाजिक प्राणी बनने की प्रक्रिया को ही समाजशास्त्र की भाषा में समाजीकरण कहते हैं। सेरोकिन ने इसे परिभाषित करते हुए कहा है कि समाजीकरण सांस्कृतिक तथा वैचारिक कारकों के अंतरीकरण करने की प्रक्रिया है। समाजीकरण की विशेषताएं सांस्कृतिक हस्तांतरण, मतलब हम स्व की भावना का विकास, ठीक है, निरंतरता, अनुकूलनशीलता। समाजीकरण एक जटिल प्रक्रिया है और अनुकरण से यह प्रभावित होती है। समाजीकरण की प्रक्रिया, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह समाज में रहकर अपनी सभी आवश्यकताओं को पूरा करता है। समाज में वह जन्म लेता है और उसी में उसका विकास भी होता है, उसका डेवलपमेंट भी समाज में ही होता है और यहीं पर वह सामाजिक संबंधों के जो ताना बाना होता है उसमें हमेशा उसमें उलझा रहता है या उसमें बना रहता है, क्योंकि मनुष्य है तो सामाजिक संबंध उसके होंगे ही होंगे। समाज के यही ताने बाने को मनुष्य को सामाजिक बनाते हैं। ठीक, जब हम आ, समाज में घर पे हो या बाहर हो, हमारे जो समूह होते हैं और आ, हम उन समूहों से कुछ ना कुछ सीखते हैं, तो वो सब क्या है, सम, सामाजिक गुणों का विकास करते हैं मनुष्य के। तो सामाजिकरण की प्रक्रिया जन्म से ही शुरू हो जाती है और बच्चा सर्वप्रथम अनुकरण के माध्यम से सीखता है। ठीक है, बच्चा क्या है, जो पहले देखता है उसी चीज को वो सीखता है और किशोर किशोरावस्था में बालक से निषेधात्मक नियमों के पालन करने की आशा की जाती है। जैसे जैसे बालक बड़ा होता है तो उसे कुछ समाज के अनुचित कार्यों से दूर रहने के बारे में सिखाया जाता है। तो ये भी समाजीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत होता है। समाजीकरण प्रक्रिया के तीन पद होते हैं, प्रसारण, सांस्कृतिकरण और आत्मसातीकरण। समाजीकरण की प्रक्रिया के जो सोपान हैं, स्टेजेस हैं, समाजीकरण की प्रक्रिया के सोपान अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग बताए, जिसमें फ्रायड ने सात सोपानों का वर्णन किया है।
और वहीं जॉनसन ने केवल चार सोपानों का उल्लेख किया है। प्रोफेसर जॉनसन ने इसके चार सोपानों का उल्लेख किया है, जिसमें सबसे पहले आती है मौखिक अवस्था, जिसे ओरल स्टेज कहते हैं, फिर आती है शैशव अवस्था, तदात्मीकरण अवस्था और किशोरावस्था। सामाजिकरण के प्रमुख जो कारक या अभिकरण, जिसमें परिवार परिवार सामाजिकरण का मुख्य अभिकरण है, आर्थिक स्तर, पड़ोस, विद्यालय, जाति और नातेदारी समूह, इससे व्यक्ति कुछ ना कुछ सीखता है। सामाजिकरण के प्रकार, जिसमें प्राथमिक सामाजिकरण, प्राथमिक सामाजिकरण के अंतर्गत जब बच्चा पैदा होता है तो उस, उस ये जो सामाजिकरण की प्रक्रिया है ये शुरुआत में ही प्रारंभ हो जाती है। इसमें बच्चा रहन सहन के तौर तरीकों को सीखता है और समूह के एक प्रभावी सामाजिक भागीदार के रूप में वह जब ढल जाता है और समाज के प्रतिमान व्यक्ति के व्यक्तित्व का भाग बन जाते हैं, मतलब उसका जो पर्सनालिटी है वो डेवलप हो जाती है। और नेक्स्ट आता है द्वितीय सामाजिकरण। इसके अंतर्गत जब जब बच्चा बड़ा होता है, परिवार परिवार से बाहर वो विद्यालय समूह, अपने खेल समूह में जाता है, तो वहां पर बालक विकास के साथ साथ अपने सामाजिक आचरणों को भी सीखता है। फिर आता है विकासात्मक सामाजिकरण। बच्चा बड़ा होता है तो वो कहीं जॉब करता है, तो जैसे कर्मचारी हो गया या किसी आ, रोल में आता है, जैसे पति के रोल में या पत्नी के रोल में, तो ये सब क्या है, प्राथमिक और माध्यमिक सामाजिकरण में वो पूर्ण पूर्णतः तैयार नहीं होते हैं। सामाजिकरण का यह रूप जो परिवर्तित स्वरूप है सामाजिकरण का, यह नए कर्तव्यों को सिखाता है। प्रत्याशित सामाजिकरण, इसके अंतर्गत यह सामाजिकरण एक ऐसी प्रक्रिया को प्रस्तुत करता है जिसके माध्यम से व्यक्ति उस समूह में शामिल होने की प्रत्याशा के साथ समूह की संस्कृति को सीखता है। जैसे कि व्यक्ति उस स्थिति या समूह के उचित विश्वासों, मूल्यों और मानदंडों को सीखता है जिसकी वह आकांक्षा करता है, ठीक, जिसकी वह आशा करता है वह सीखता है और अपनी नई भूमिका में रह के कैसे कार्य करना है वो सीखता है। पुनर्सामाजिकरण, पुनर्सामाजिकरण का मतलब है कि व्यवहार स्वरूप को त्यागने, किसी के जीवन में एक परिवर्तन के हिस्से के रूप में नए लोगों को स्वीकार करने की प्रक्रिया को हम पुनर्सामाजिकरण कहते हैं। ये कब होता है इस प्रकार का सामाजिकरण? जब एक सामाजिक भूमिका मौलिक रूप से बदल जाती है। नेक्स्ट हम आते हैं सामाजिकरण की आवश्यकता और महत्व। सामाजिकरण एक तरह की सामाजिक नियंत्रण है जिसका उपयोग समूह के जीवन को समूह के जीवन को शक्तिशाली बनाने और व्यक्तित्व का विकास करने के लिए किया जाता है। तो समाजीकरण की जो महत्व या आवश्यकता है उसको हम निम्न पॉइंट्स के माध्यम से बता सकते हैं, जिसमें सामाजिकता का विकास, ठीक है, समाजीकरण के द्वारा व्यक्ति की सामाजिकता का विकास होता है और साथ ही साथ समाजीकरण की प्रक्रिया क्या है। पहला पॉइंट है यहाँ सामाजिकता का विकास। व्यक्तित्व का निर्माण एवं समाजीकरण की प्रक्रिया में बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप पाया जाता है। इसके अभाव में व्यक्ति किसी प्रकार से एक सामाजिक प्राणी नहीं बनता है। नियमबद्धता का विकास, अनुशासन और नियमबद्धता आती है और वह नए व्यवहारों को सीखने का प्रयास करता है और इसी के माध्यम से इंसान अपने नए व्यवहारों को सीखता है। सामाजिक भूमिका की पूर्ति और प्रशिक्षण, प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी समाज का सदस्य होता है और समाज में प्रत्येक व्यक्ति को यह ध्यान रखना जरूरी होता है कि उसकी सामाजिक स्थिति क्या है, अन्य व्यक्तियों की तुलना में वो कैसी है और इसको ध्यान में रखकर ही वह अलग-अलग प्रकार की भूमिकाओं का निर्वहन करता है। सामाजिक भूमिकाओं की पूर्ति का प्रशिक्षण, प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी समाज का सदस्य है और समाज में प्रत्येक व्यक्ति को यह ध्यान रखना जरूरी होता है कि उसकी सामाजिक स्थिति अन्य व्यक्तियों की तुलना में कैसी है। इसको ये ध्यान में रखकर वह अलग-अलग प्रकार की भूमिकाओं का निर्वहन कर सकता है। आकांक्षाओं की पूर्ति, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा आकांक्ष आकांक्षाओं की पूर्ति। अनुशासन एवं आकांक्षाओं की पूर्ति। अनुशासन एवं आकांक्षाओं की पूर्ति में घनिष्ठ संबंध होता है और अनुशासन स्वयं ही व्यक्ति को कोई पुरस्कार नहीं देता, बल्कि आकां उसकी जो इच्छाएं होती हैं उसको पूरा करने में उसकी मदद करता है। और सामाजिक क्षमताओं का विकास, सामाजिक क्षमताओं के विकास का मतलब है यहाँ पे वह गुण है जो व्यक्ति को समाज से अनुकूलन करने में सहायक होते हैं, जैसे पत्र लिखने की जो कला होती है या आपके पड़ोसियों से व्यवहार, आपका व्यवहार। इसके आगे जो हमारा पॉइंट आता है मतारोपण की अवधारणा। मतारोपण शब्द का मुख्यतः दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है। एक यह कि प्रत्येक समाज स्वयं के व्यक्ति को किसी कार्य करने या ना करने की शिक्षा देता है, उसे उचित या अनुचित के बारे में सोचना नहीं पड़ता है। उन व्यक्तियों को सामाजिक निर्देशन का पालन करना होता है। यह प्रक्रिया समाजीकरण के निकट रूप में संबंधित होती है। ये जो प्रक्रिया है मतारोपण की, ये इसका क्या है, समाजीकरण के साथ बहुत पास का संबंध होता है। समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा समाज के जो नियम होते हैं उसका पालन करना होता है और यह समाज अपने लोगों को सामाजिक मानदंडों के अनुसार व्यवहार करने के लिए प्रेरित करता है। यही मतारोपण, इसको हम मतारोपण कहते हैं। नेक्स्ट आता है सामाजिक स्तरीकरण की अवधारणा। नेक्स्ट है सामाजिक सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ एवं परिभाषा। सामाजिक स्तरीकरण क्या है? सामाजिक स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें सामाजिक व्यक्तियों को उसकी संपत्ति, प्रतिष्ठा, श्रम, पद आदि के आधार पर उच्च और निम्न श्रेणी में विभाजित किया जाता है। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ किसी सामाजिक व्यवस्था में व्यक्तियों के उच्च निम्न क्रम विन्यास में विभाजित से संबंधित है। पार्सन्स एवं जॉनसन ने इसको परिभाषित करते हुए बताया है कि किसी सामाजिक व्यवस्था के लोगों का विधेयक, पार्सन्स एवं जॉनसन ने इसे परिभाषित करते हुए कहा है, किसी सामाजिक व्यवस्था, किसी सामाजिक व्यवस्था के लोगों का विभेदक, श्रेणीकरण और एक दूसरे की तुलना में श्रेष्ठ या निम्न विचार ही सामाजिक स्तरीकरण है। सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख धारणा, सामाजिक स्तरीकरण को हम निम्नलिखित आधारों पर स्पष्ट कर सकते हैं, जिसमें पहला है जैविकी या प्राणीशास्त्रीय आधार। समाज अपनी जैविकी विशेषताओं, जिनमें आयु, प्रजाति, लिंग, आधार, इसके आधार पर ही स्तरीकरण होता है। जन्म, जन्म क्या है? अलग-अलग रूढ़िगत समाजों में कुछ समूह के सदस्यों को जन्म के आधार पर उच्च वंश से संबंधित होने के कारण उनको समाज में एक उच्च स्थिति प्राप्त हो जाती है। ठीक है, यहाँ पे कर्म से नहीं, ये जन्म पर आधारित होती है। और इसके अलावा उच्च कुल में जन्म लेने के कारण उनकी योग्यता और कुशलता को जाने बिना ही अन्य साधारण लोगों की अपेक्षा उनको समाज में अधिक सम्मान प्राप्त होता है। नेक्स्ट है आयु। विश्व के सभी समाजों में जो उपरोक्त रूप से भिन्न भिन्न आयु के सदस्यों को एक दूसरे से अलग अधिकार प्रदान किए जाते हैं। सदस्यों की चेतना तथा सामाजिक प्रौढ़ता से आयु का संबंध होता है। इसी कारण अधिकार शिशुओं तथा नौजवानों को प्राप्त नहीं होते हैं। ऐसा नहीं है कि प्राप्त नहीं होते हैं, होते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट अधिकार होते हैं वो जो घर के बड़े बुजुर्ग होते हैं उनको प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट है लिंग भेद। लिंग भेद, लिंग के मूल तत्व पर सामाजिक स्तरीकरण का स्वरूप बहुत पुराने समय से रहा है, जिसका अर्थ है कि लिंग के तत्वों पर समाज प्रमुख दो वर्गों में बटा हुआ या दो वर्गों का निर्धारण करता है, जिसमें पहला है महिला और दूसरा है पुरुष। नेक्स्ट आता है प्रजाति भेद। प्रजाति भेद कुछ समाजों में कई प्रजातियां, प्रजातियों के लोग साथ-साथ रहते हैं और वहां की संख्या क्या है, अधिक होती है तथा उनका आर्थिक, राजनैतिक और प्रशासकीय व्यवस्था पर अधिकार भी होता है। वह अन्य प्रजातियों की अपेक्षा उच्च सामाजिक स्तर की होती है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सामाजिक सांस्कृतिक आधार। आधार सामाजिक सांस्कृतिक, ये क्या है? सामाजिक सांस्कृतिक आधार है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित पॉइंट्स को सम्मिलित किया गया है, जिसमें व्यवसाय, व्यवसाय क्या है? सामाजिक संस्कृति का आधार है। धार्मिक ज्ञान, इसके अलावा संपत्ति और व्यक्ति की योग्यता, कार्यकुशलता और इसके अलावा उसकी राजनीतिक शक्ति, ये सब भी उसके एक समाज में उसके स्तरीकरण के निर्धारण का कारण है। नेक्स्ट आता है सामाजिक स्तरीकरण का महत्व। ठीक है, तो इसमें क्या है? आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। सामाजिक स्तरीकरण में व्यक्ति अधिक कार्य करने के लिए प्रोत्साहित होता है और सामाजिक संघर्षों से सुरक्षा भी होती है। साथ ही साथ मनोवृत्तियों का निर्धारण होता है, शक्ति का संतुलन, गतिशीलता और स्वस्थ प्रतियोगिताओं में वृद्धि होती है। आइए बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी थर्ड यूनिट में, जिसका नाम है सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक नियंत्रण। सामाजिक परिवर्तन, समाज में ऐसी कोई भी चीज नहीं होती है जो जिसमें परिवर्तन ना होता हो। ठीक है, तो समाज में जो भी चीज है या इस संसार में जो भी चीज है वो हमेशा उनमें परिवर्तन आता ही रहता है। तो यहाँ पे हम सामाजिक परिवर्तन की बात कर रहे हैं। तो सामाजिक परिवर्तन क्या है? वो एक शाश्वत नियम है और यहाँ पे सब कुछ परिवर्तनशील होता है, क्योंकि समाज और संस्कृति में भी परिवर्तन आता है, क्योंकि परिवर्तन के बिना समाज की जो गतिशीलता होती है, समाज का जो विकास होता है, वो नहीं हो पाता है। सबसे पहले ऑगस्ट काम्टे ने इसको सामाजिक गतिकी का नाम दिया था, लेकिन पर आ, सामाजिक परिवर्तन के समाजशास्त्री कार्ल मार्क्स को माना जाता है। ठीक है, कार्ल मार्क्स को सामाजिक परिवर्तन के समाजशास्त्री के रूप में माना जाता है और परिवर्तन का तात्पर्य यहाँ पर उन्होंने अंतर से बताया है। ठीक है, क्या डिफरेंसेस हुए हैं इसके बारे में बताया है। तो जो सब अंतर है वो स्थान सापेक्ष होता है और समय सापेक्ष होता है। तो इसका अर्थ ये होता है कि दो समाजों, दो समूहों में अंतर हो सकता है या एक ही समाज समूह समय के दो बिंदुओं में अंतर हो, हो सकता है, लेकिन सामान्यतः सामाजिक परिवर्तन को समय सापेक्ष ही माना जाता है, वो समय के अनुसार ही परिवर्तित होता है। इसलिए समयांतर के कारण परिवर्तन को द्विकालिक या बहुकालिक माना जाता है, एक कालिक नहीं माना जाता। तो समाज, मानव समाज में परिवर्तन किस प्रकार से होता है?
मानव में परिवर्तनशीलता स्वभाव के परिणाम स्वरूप मानव समाज में भी निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं, क्योंकि मानव का क्या है स्वभाव, उसमें हमेशा परिवर्तन होता ही रहता है। इसीलिए जो मानव समाज है उसमें भी लगातार परिवर्तन बने रहते हैं। हर एक देश में के का इतिहास अलग अलग होता है, जिसमें राज्यों का विघटन, निर्माण शामिल होता है। ऐसे में पुरानी परंपरा और रूढ़वादिता को लेकर की जगह नए नए रीति रिवाज, पहनावे, प्रथाएं आदि, इन सब में बदलाव आता रहता है। तो भारत में प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक समाज की तुलना द्वारा हम इस परिवर्तन को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। सामाजिक परिवर्तन का अर्थ और परिभाषा। यहाँ पर सामाजिक परिवर्तन से क्या तात्पर्य है, तो इसके बारे में बात की हमने। और अब हम सामाजिक परिवर्तन का अर्थ, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, समाज और परिवर्तन। समाज का अर्थ केवल व्यक्तियों का समूह नहीं, बल्कि समूह में रहने वाले व्यक्तियों के आपस के संबंधों, समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। जैसा कि हम हमें और आप सब जानते ही हैं कि सामाजिक संबंधों के आधार पर ही समाज विकसित करता है, तो इसे हम सामाजिक संबंधों का जाल कहते हैं। और परिवर्तन का यहाँ तात्पर्य होता है बदलाव, पहले की स्थिति में आए और वर्तमान की स्थिति में आए अंतर को यहाँ पर हम देखते हैं। तो पहले की स्थिति और आज की स्थिति में जो आने वाला अंतर या उसी को हम परिवर्तन कहते हैं। इस प्रकार समाज की पहले की स्थिति और बाद की स्थिति में अंतर होना जरूरी है। सामाजिक परिवर्तन के लिए दोनों स्थितियों में अंतर होना जरूरी होता है। सर जोन्स ने इसको परिभाषित करते हुए कहा है कि सामाजिक परिवर्तन वह शब्द है जो सामाजिक प्रक्रियाओं तथा सामाजिक संगठन के किसी अंग के अंतर अथवा रूपांतर को वर्णन करने के लिए प्रयुक्त होता है। दूसरा है जॉनसन के अनुसार सामाजिक परिवर्तन को व्यक्तियों के कार्य एवं विचार करने के तरीकों में उत्पन्न होने वाले परिवर्तन को परिवर्तन कहकर परिभाषित किया जा सकता है। मैकाइवर एंड पेज ने भी इसे परिभाषित करते हुए कहा है कि समाजशास्त्री होने के कारण बिना विशेष रुचि प्रत्येक रूप में सामाजिक संबंध है, केवल इन सामाजिक संबंधों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है सामाजिक परिवर्तन की प्रकृति या विशेषता। सामाजिक परिवर्तन की क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो समाज समाज क्या है, एक मौलिक तत्व है।
परिवर्तन की गति में भिन्नता होती है, परिवर्तन अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। सामाजिक परिवर्तन को मापना असंभव है। समाज में आए हुए परिवर्तन को हम महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं, पर उसका माप नहीं सकते हैं और निश्चित भविष्यवाणी करना असंभव है। समाज के बारे में कोई निश्चित भविष्यवाणी करना असंभव होता है, हम उसे उसका अनुमान लगा अनुमान के आधार पे कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकते। सामाजिक परिवर्तन का चक्रीय और रेखीय रूप, साथ ही साथ ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। सामाजिक परिवर्तन के कारण प्राकृतिक या भौतिक कारण, ठीक है। कई बार आ, कुछ प्राकृतिक आपदाएं होती हैं जिसकी वजह से समाज में परिवर्तन होता है। जैविकी कारण होते हैं, ठीक है। कई बार जब स्त्री और पुरुष का विवाह होता है और वो अलग-अलग संस्कृति या अलग-अलग कल्चर से होते हैं। इसके अलावा सामाजिक परिवर्तन के कारण जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, तो इसमें पहला है प्राकृतिक या भौतिक कारण। प्राकृतिक आपदाओं के कारण कुछ परिवर्तन समाज में आ, आ सकते हैं। जैविकी कारण, प्रजातीय मिश्रण के कारण या जन्म दर और मृत्यु दर में अधिक अधिकता होने के कारण हो सकता है भविष्य में जो बच्चे पैदा हों उन उनमें कुछ शारीरिक कमी हो, इस टाइप के परिवर्तन आ सकते हैं। जनसंख्यात्मक कारण, जनसंख्या बढ़ सकती है। प्रौद्योगिकी कारण, औद्योगिक औद्योगिकरण हो सकता है, जो पहले जैसा समाज था और अब में बहुत अंतर है। और आर्थिक कारण, इन सब के विकास से जाहिर सी बात है कि जब इनका विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, तो समाज में जैसे गांव है, गांव से हम नगर की तरफ जाते हैं और इस कारण अपने स्थिति को सुधारने के लिए वहां पे काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं एक आर्थिक कारण भी होता है जो सामाजिक परिवर्तन का कारण बनता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सामाजिक परिवर्तन में बाधक तत्व। कौन-कौन से सामाजिक परिवर्तन में बाधा उत्पन्न करते हैं? अपरिचित युवा भय, रूढ़वादिता, निहित स्वार्थ और धर्म, साथ ही साथ उचित शिक्षा का अभाव। ये जो पॉइंट्स हैं ये सामाजिक परिवर्तन को रोक में एक तरह से रुकावट बनने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है पॉइंट उद्विकास। उद्विकास क्या है? उद्विकास की उत्पत्ति को लैटिन भाषा से लिया गया है। इसका अर्थ क्या होता है? बाहर की ओर, और बाहर की ओर फैलाव से इसका अर्थ लिया जाता है। उद्विकास का अर्थ किसी वस्तु के फैलाने या बढ़ने की प्रवृत्ति से है, ठीक है। उद्विकास का तात्पर्य क्या है? किसी भी वस्तु को फैलाना या उसका विकास होना। किंतु वैज्ञानिक दृष्टि से उद्विकास का अर्थ पूरा नहीं माना जाता है। वैज्ञानिक संदर्भ में उद्विकास की प्रक्रिया को एक सरल वस्तु कार्मिक परिवर्तन के कारण जटिल रूप जब धारण कर लेती है तो वह उद्विकास कहलाता है। जैसे एक कोशिका का मानव शिशु के रूप में परिवर्तन हो जाना, एक बीज का अंकुरित होकर वृक्ष का रूप धारण कर लेना। ठीक, जब मानव शिशु होता है वो एक भ्रूण के रूप में होता है और धीरे-धीरे उसकी जो विकास की प्रक्रिया होती है वो जटिल होती जाती है। ठीक है, तो वही चीज यहाँ पर समझाई गई है। अब स्पेंसर ने इसको समझाया है, उद्विकास कुछ तत्वों के एकीकरण तथा उससे संबंधित वह गति है जिसके दौरान कोई तत्व एक अनिश्चित तथा असंबद्ध समानता से निश्चितता और संबद्ध भिन्नता में बदल जाता है, परिवर्तित हो जाता है। मैकाइवर एंड पेज ने भी इसे परिभाषित करते हुए कहा है कि जब परिवर्तन में निरंतरता ही नहीं बल्कि परिवर्तन की एक दिशा होती है, तो ऐसे परिवर्तन से हमारा तात्पर्य उद्विकास से होता है। इस प्रकार मैकाइवर ने आंतरिक शक्तियों द्वारा होने वाले परिवर्तन को उद्विकास माना जाता है, माना है। इनका यहाँ तात्पर्य है कि जो हमारे अंदर आंतरिक शक्तियां हैं उनका विकास होना जरूरी है। उद्विकास की विशेषताएं निम्नलिखित है, जिसमें पहला है सरल से जटिल। ठीक है, जैसा हमने अभी समझाया था, एक भ्रूण का जो मैंने उदाहरण दिया था, वही चीज यहाँ है कि उद्विकास की प्रक्रिया सदैव सरलता से जटिलता की ओर होती है। शुरुआत में कोई वस्तु सामान्य नहीं, सामान्य होती है, लेकिन धीरे-धीरे उसका स्वरूप जटिल हो जाता है। शुरुआत में जो वस्तु होती है या कोई, कोई भी वस्तु की हम बात करें, वो एक सामान्य रूप में होती है, पर जब उसका विकास होता है तो उसमें उसकी क्षमताएं बढ़ती हैं और तो वो धीरे-धीरे क्या होता है कि वो जटिल रूप धारण कर लेता है। नेक्स्ट पॉइंट है सतत एवं मंद गति से परिवर्तन। धीरे-धीरे परिवर्तन होता है पर लगातार होता है। विभेदीकरण की प्रक्रिया के रूप में, एक सार्वभौमिक प्रक्रिया के रूप में। सार्वभौमिक का अर्थ क्या है? प्रत्येक स्थान पर फैला हुआ। उद्विकास सभी स्थानों और सभी कालों में पाया जाता है। नेक्स्ट है निश्चित चरण एवं कार्मिक परिवर्तन। उद्विकास परिवर्तन कुछ निश्चित चरणों के आधार पर होता है और क्रम से होता है, जैसे प्रथम, द्वितीय, तृतीय चरण में परिवर्तन होते जाते हैं। जैसे एक बालक पहले युवा होगा, युवा के बाद वह वृद्ध होगा, क्योंकि ये पहले वृद्ध होके फिर युवा नहीं हो सकता, तो एक क्रम है इसका कि एक बालक पहले युवा हुआ और युवा के बाद वह वृद्ध रूप में आया। नेक्स्ट पॉइंट है सामाजिक उद्विकास। सामाजिक उद्विकास का तात्पर्य डार्विन के उद्विकासी सिद्धांत पर यह आधारित है। अंग्रेज समाजशास्त्री हर्बर्ट स्पेंसर ने अपनी जो किताब उन्होंने लिखी प्रिंसिपल ऑफ सोशियोलॉजी में सामाजिक उद्विकास की धारणा का प्रतिपादन किया। समाज एवं में समानता को स्थापित की। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन के तौर पे ये चीजें हम देख सकते हैं कि प्रिंसिपल ऑफ सोशियोलॉजी किसकी बुक थी और किसने सामाजिक उद्विकास की अवधारणा का प्रतिपादन। नेक्स्ट आता है, स्पेंसर ने क्या बताया कि समाज का विकास जीवों के विकास की तरह ही होता है। ठीक है, जैसे जीव का विकास होता है वैसे ही समाज का विकास होता है। जीव का विकास जैसे मानव जीव है तो वो एक भ्रूण के रूप में होता है, धीरे धीरे उसमें डेवलपमेंट होते हैं। ऐसे ही समाज का विकास है कि पहले वो क्या थे, मानव समाज धीरे धीरे विकसित हुआ। पहले वो अकेले रहते थे, फिर उन्होंने झुंड में रहना सीखा, धीरे धीरे उन्होंने कस्बों को बसाना सीखा और धीरे धीरे वो प्रगति करते रहे। तो यह अनिश्चितता की स्थिति थी, लेकिन समाज में धीरे धीरे परिवर्तन होता है और विभिन्न सामाजिक संगठन एवं प्रथाएं अलग अलग दिखाई देने लगी। उनमें कार्य विभाजन उत्पन्न हुआ और विशेषीकरण होने लगा। ठीक, जैसे जैसे डेवलपमेंट होता गया कार्य का विभाजन भी होता गया कि कौन किस वर्ग का क्या काम है या किस जाति का क्या काम है, और धीरे धीरे इसका विशेषीकरण भी हो गया। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा समाज एवं संस्कृति का उद्विकास। तो मार्गन द्वारा मानव समाज के उद्विकास की तीन अवस्थाएं बताई गई, जिसमें जंगली अवस्था, बर्बर अवस्था और सभ्यता की अवस्था। इन्होंने तीन अवस्थाओं का उल्लेख किया है और प्रत्येक अवस्था को अलग अलग स्तर में डिवाइड किया गया है, जैसे निम्न, मध्यम और उच्च स्तर। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जंगली अवस्था के बारे में बात करेंगे। यह अवस्था मनुष्य के सामाजिक जीवन की सबसे पहली अवस्था थी, जिसमें मानव जीवन क्या था, बहुत उनमें संघर्ष था, बहुत कष्ट में था और धीरे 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 इनमें परिवर्तन होता गया। जैसे जंगली अवस्था का निम्न स्तर, ठीक है, वो अकेले रहते थे, कच्चा मांस खाते थे। धीरे धीरे उन्होंने अग्नि का आविष्कार किया, धीरे धीरे उन्होंने समूह में रहना सीखना शुरू किया। अब आता है बर्बर अवस्था। बर्बर अवस्था, मानव का सामाजिक जीवन इस अवस्था से पूर्व की अपेक्षा उन्नत था। इस अवस्था के तीन निम्नलिखित उपस्तर बताए गए हैं। बर्बर अवस्था का निम्न स्तर, इस स्तर में मानव जीवन पूर्व की अपेक्षा अधिक स्थिर हो चुका था, किंतु झुंड अभी भी घुमंतु जीवन ही व्यतीत करते थे। ठीक है, यहाँ पे जो निम्न अवस्था थी, बर्बर अवस्था का निम्न स्तर था, इसमें मानव समूह झुंड तो बनाकर रहने लगे थे, लेकिन वो अभी भी एक जगह स्थायी रूप से निवास नहीं कर रहे थे। और बर्बर अवस्था का मध्य स्तर क्या है? बर्बरता के मध्य इस स्तर में मानव द्वारा पशुपालन और कृषि पालन की शुरुआत हो चुकी थी। मानव पशुओं के चारे के लिए इधर उधर घूमता था और कुछ सदस्यों ने बीज के पेड़ लगाने की प्रक्रिया को सीख लिया था। ठीक है, और उनका निवास स्थिर होने लगा था, साथ ही साथ उन्होंने कृषि करना भी सीख लिया था। अब आती है बर्बर अवस्था की उच्च स्तर। इसमें मानव ने औजार बनाने की एक शुरुआती मतलब शुरुआत की थी, औजार बनाना उन्होंने शुरू कर दिया था। औजार लोहे से बने होते थे, इनमें अनेक नोकदार और तीखे हथियार होते थे, ठीक है। तो पहले उन्होंने किससे औजार बनाए थे? पत्थरों से बनाए थे। धीरे धीरे उनका ज्ञान बढ़ा, उनकी समझ बढ़ी, उनका विकास हुआ और उन्होंने लोहे से हथियार बनाना सीख लिया था। इस अवस्था में स्त्री पुरुषों के बीच श्रम विभाजन भी बढ़ गया था कि स्त्री का क्या काम होगा और पुरुषों का क्या काम होगा। नेक्स्ट है सभ्यता की अवस्था। तो सामाजिक उद्विकास का यह अंतिम चरण है, जिसके तीन उपस्तर हैं। तो पहले जो इसका उपस्तर है वो है सभ्यता की निम्न अवस्था। इस अवस्था में लेखन कार्य शुरू हो चुका था, लोग लिखना जान गए थे और संस्कृति का संचारण सरल हो चुका था, क्योंकि भाषा के प्रयोग एवं पढ़ना लिखना शुरू हो चुका था, ठीक है। इन्होंने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया था, लिखना ये जानने लगे थे और भाषा का प्रयोग करना भी शुरू हो चुका था। जो सेकंड पॉइंट है हमारा वो है सभ्य अवस्था का मध्यम स्तर। इसमें सभ्य अवस्था का वह स्तर सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक संगठनों में व्यवस्था हेतु तो बहुत इंपॉर्टेंट रूप से जाना जाता है। इसी समय श्रम विभाजन विशेषीकरण में बढ़ोतरी हुई थी, ठीक है। श्रम विभाजन का विशेषीकरण हो चुका था, राज्य के कार्य क्षेत्र का विकास हुआ और सरकार और कानून का भी विस्तार होना शुरू हुआ। थर्ड आता है सभ्यता का उच्च स्तर। तो मार्गन ने इस स्तर की शुरुआत 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मानी है, ठीक है। सबसे जब से औद्योगिकरण और नगरीकरण एवं आधुनिक जटिल सभ्यता का उदय हुआ, प्रारंभ हुआ, तो इस युग में मशीनों की सहायता से बड़े स्तर पर उत्पादन किया जाने लगा। तो ये जो हमारा पॉइंट है वो सभ्यता के उच्च स्तर को दर्शाता है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, तो इसमें शिकार करना और भोजन एकत्रित करने का स्तर है पहला, दूसरा है चारागाह स्तर और तीसरा है कृषि स्तर। तो शिकार करने और भोजन एकत्र करने में क्या था, ये पहले मानव आर्थिक जीवन के शुरुआती स्तर में अपने जीवन के निर्वहन हेतु शिकार करता था, मछली मारकर खाता था और फलों द्वारा अपना जीवन निर्वाह करता था। नेक्स्ट आता है जो चारागाह स्तर। इस स्तर तक मानव ने यह विचार किया कि जीवन यापन के लिए पशुओं को मारने से अच्छा कि पशुओं का पालन पोषण किया जाए, तो इससे क्या है, वह अधिक साधन उनको उपलब्ध हो सकेंगे। इस प्रकार उन्होंने पशुओं का पालन पोषण शुरू किया और पशुओं से प्राप्त दूध, मांस, खाल, बाल, ऊन, हड्डियां से वह स्वयं का जीवन यापन करने लगे। ठीक है, यहाँ पे उन्होंने उनमें जागरूकता बढ़ी कि यदि हम पशुओं को मार के खाने की अपेक्षा उनका हम यूज करें आ, हर प्रकार से, तो किस तरह से हमारा जो आर्थिक जीवन है वो अच्छा हो सकता है, सुदृढ़ हो सकता है। तो कृषि स्तर आता है थर्ड स्टेज। तो इस व्यवस्था में मानव ने कृषि कार्य करना शुरू कर दिया था। वह सब्जियां और फल फूल का उत्पादन करने लगा था, बाग लगाने लगा था। तो इस समय मानव जीवन, मानव का जो जीवन था उसमें अधिक स्थिरता देखने को मिलती है। नेक्स्ट है प्रौद्योगिक स्तर। तो मानव ने इस युग में मशीनों का आविष्कार करना सीखा। मनी मशीनों और विज्ञान के सहयोग से अनेक उत्पादन यंत्रों का निर्माण किया। साथ ही साथ उत्पादन में मानव व पशु शक्ति के स्थान पर जड़ शक्ति, जिसमें कोयला, पेट्रोल, बिजली आदि शामिल है। ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि मशीनों का आविष्कार करना सीख लिया, जो किससे चलती थी? कोयला से, पेट्रोल से, डीजल से। यहाँ पे पशुओं के स्थान पर इन मशीनों ने ले लिया, जिससे क्या उनका जो विकास का क्रम था वो और बढ़ा। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है पारिवारिक जीवन में उद्विकास। पारिवारिक जीवन में मार्गन ने परिवार के उद्विकासी सिद्धांत को क्रम के रूप में बताया है। बैकोफेन ने परिवार के उद्विकास सिद्धांत को प्रस्तुत किया और सिद्धांत को सुनिश्चित रूप मार्गन ने दिया। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन ये भी है कि पारिवारिक जीवन के उद्विकास का जो सिद्धांत है या उद्विकास का जो सिद्धांत है उसको सुनिश्चित रूप किसने दिया था? तो यहाँ पे आंसर मार्गन ने। बैकोफेन के अनुसार प्रारंभिक अवस्था में परिवार लिंग साम्यवाद पर आधारित थे। पारिवारिक जीवन अनिश्चित और शिथिल था। यहाँ पर ज्यादातर क्या था, यहाँ पे यौनाचार की बात होती थी, अतः पितृत्व अनिश्चित था। यहाँ पे पितृत्व कोई निश्चित नहीं था। बच्चों का संबंध विशेष रूप से माँ से होता था, क्योंकि माँ जन्म देती थी। तो इस अवस्था में धीरे धीरे यह परिवर्तन आया और बहुपति विवाह होने लगे। बहुपति के विवाह के बाद बहुपत्नी विवाह होने लगी, क्योंकि धीरे धीरे समाज परिवर्तित हुआ और स्त्रियों की संख्या में कमी होती गई, जिससे क्या था, पुरुषों पुरुषों का जो वर्चस्व था वो बढ़ गया था। और बाद में विकास के इसी क्रम में धीरे धीरे एक पत्नी विवाह या एक विवाह पर ही परिवार की स्थापना हुई। नेक्स्ट है कला का उद्विकास। तो कला का उद्विकास प्राकृतिक, स्थिर, प्रतीकात्मक व ज्यामितिक स्तर में हुआ था और शुरुआत में मानव प्राकृतिक दृश्यों को उसी प्रकार से बनाता था जिस प्रकार से वो होते थे। ठीक है, तो यहाँ पे कला के बारे में बात हो रही है कि मनुष्य उसी प्रकार से ड्रॉ करता था जैसे वो थे।
तो इसके पश्चात उसने प्रतीकों द्वारा वस्तुओं को चित्रित किया और अंतिम स्तर पर कला के प्रदर्शन के द्वारा मानव ने मानव ने रेखाओं के माध्यम से करना सीख लिया। ठीक है, तो अब नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है धर्म का उद्विकास। धर्म का विकास कैसे हुआ? धर्म का जो उद्विकास टायलर के अनुसार बहुदेववाद से एकेश्वरवाद की ओर हुआ था और प्रारंभिक समाज में प्रत्येक प्राकृतिक। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा धर्म का उद्विकास। तो धर्म का उद्विकास टायलर के अनुसार बहुदेववाद से एकेश्वरवाद की ओर हुआ था। प्रारंभिक समाज में प्रत्येक प्राकृतिक शक्ति को वो भगवान के रूप में पूजते थे, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने कई देवताओं के स्थान पर एक देवता की आराधना करना स्वीकार किया था। तो वर्तमान में उन्हें ये समझ में आया कि जो ईश्वर है वो चाहे जितने स्वरूप है लेकिन ईश्वर एक है, उसके नाम व स्वरूप अलग-अलग हो सकते हैं, यह धारणा प्रचलित हो गई। नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रगति। जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है प्रगति। अंग्रेजी का प्रोग्रेस शब्द से ही प्रोसेस सब उत्पन्न हुआ है, जिसका आशय होता है टू स्टेप फॉरवर्ड, अर्थात आगे की ओर बढ़ना, अपने जो लक्ष्य जिनको निश्चित किया हुआ है उसकी ओर परिवर्तन एवं आगे बढ़ने की प्रक्रिया को ही प्रगति कहते हैं। ठीक है, जो उद्देश्य है, जो लक्ष्य है, उनको प्राप्त करना है, तो उन उद्देश्य और लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए जो कार्य किया जाता है उसी को हम प्रगति कहते हैं। वेस्टर्न वार्ड के अनुसार प्रगति वह है जो मानवीय सुखों में वृद्धि करता है। इन्होंने मानवीय सुखों के वृद्धि को प्रगति बताया है। और सामाजिक परिवर्तन का अर्थ और परिभाषा के रूप में हम देखते हैं कि सामाजिक सामाजिक प्रगति का अर्थ और परिभाषा के रूप में हम यहाँ पे इसको समझते हैं कि प्रगति प्रगति से ही परिवर्तन होता है। प्रगति क्या है? प्रगति के माध्यम से ही चेंजेस आते हैं, अंतर आते हैं समाज में, और यह परिवर्तन नियोजित एवं सामाजिक मूल्यों के अनुरूप होता है। ठीक है, तो स्थूल रूप से प्रगति का जो अर्थ होता है वो होता है आगे बढ़ना। ठीक है, तो यह सामाजिक परिवर्तन का एक विशेष ढंग या प्रक्रिया है जिसमें सचेत ढंग से वांछित लक्ष्यों को, ठीक है, जो हमारा उद्देश्य है उनको प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ते हैं या प्रयत्न करते हैं, उसको हम प्रगति कहते हैं। तो ऑगबर्न एंड निमकाफ ने इसको समझाते हुए बताया कि प्रगति का अर्थ होता है अच्छाई के लिए परिवर्तन, और इसलिए प्रगति में मूल्य निर्धारण होता है। नेक्स्ट आता है हमारा पॉइंट सामाजिक प्रगति के मापदंड। सामाजिक प्रगति के मापदंड को विभिन्न विचारकों ने अलग-अलग रूप में माना है, अलग-अलग रूप में प्रस्तुत किया है। जैसे सुखवादी दार्शनिकों के अनुसार कई लोग लोगों का मत क्या है कि अधिक सुख प्राप्त करना ही प्रगति है। इनका ऐसा मानना था कि अधिक सुख है तो वो प्रगति को का ही सूचक है और धर्मशास्त्रियों नीति शास्त्रियों ने इसे आध्यात्मिक उन्नति और नैतिक गुणों को में वृद्धि होना बताया। साथ ही साथ साहित्यकार सुंदर साहित्य रचनाओं को तो कलाकार कला की उन्नति को प्रगति समझते हैं और वैज्ञानिक अलग-अलग तरीके की चीजों का आविष्कार करके ही उसको प्रगति मानते हैं। तो यहाँ पर हर, हर स्तर पर जो उन्होंने बताया है कि प्रगति के अलग-अलग स्तर उन्होंने जो बताए हैं कि कोई आध्यात्मिक उन्नति को प्रगति मानता है तो कोई सुख को ही प्रगति मानता है या साहित्य को, साहित्यिक रचनाओं की, की प्रगति को ही प्रगति मानता है। तो यहाँ प्रगति के जो मापदंड है वो अलग-अलग हैं। नेक्स्ट आता है बुद्धि एवं विकास। बुद्धि एवं विकास में परिवर्तन का जो रूप है। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वृद्धि एवं विकास। तो वृद्धि एवं विकास भी परिवर्तन का ही एक रूप है। वृद्धि किसी वस्तु को निश्चित परिवर्तन की ओर इंगित करती है। साधारणतः आकार में परिवर्तन को वृद्धि कहा जाता है। ठीक है, जैसे आपने देखो कोई आकार है या कोई घर है, वो एक छोटे से उसमें बना हुआ है एरिए में, लेकिन धीरे धीरे उसको बड़ा बड़ा करके और बनाया जाए तो वो दिखता है, लोग कहने लगते हैं कि परिवर्तन हो गया, बदल गया, इसने प्रगति कर ली। तो वहां इसका आशय यही चीज है, जिसकी एक सीमा होती है और एक बार सीमा प्राप्त हो जाने पर वृद्धि रुक जाती है। जब वो घर का बनना एक, उन्होंने अपने, अपने अनुसार यदि वो घर बनवा लेते हैं तो वो यहाँ पर वो रुक जाती है, उसके बाद वो स्टॉप कर देते हैं। तो यहाँ पर वृद्धि स्टॉप हो जाती है और एक विशेष दिशा या क्षेत्र में परिवर्तन का संकेत देती है। इस प्रकार वृद्धि परिवर्तन का ही एक रूप है। ठीक है, वृद्धि होती है लेकिन वृद्धि रुकती भी है और कहीं ना कहीं परिवर्तन के तरफ संकेत करती है। किसी समाज में जन्म और मृत्यु दर निर्धारित की जा सकती है। वॉबहाउस के अनुसार विकास से जो उनका तात्पर्य है किसी भी प्रकार की प्रगति से है जिससे मानव संबंधित है अथवा तार्किक ढंग से वे उसे संबद्ध करते हैं। विकास की विशेषताएं, तो नेक्स्ट पॉइंट है, तो इसमें पहला आता है विकास क्या है, एक सतत प्रक्रिया, लगातार चलने वाली प्रक्रिया। विकास एक निश्चित क्रम में होता है। विकास की एक दिशा निश्चित होती है। विकास प्रकृति में उद्विकासीय या क्रांतिकारी हो सकता है और विकास का अर्थ होता है गतिशीलता। ठीक है, गतिशीलता का तात्पर्य प्रगति से है।
और सामाजिक विकास का अर्थ और परिभाषा, जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, सामाजिक विकास, जिसमें मानव आवश्यकताओं और सामाजिक नीतियों, कार्यक्रमों के बीच सामंजस्य स्थापित करता है। यह गरीबी, अज्ञानता, बीमारी, असमानता आदि के विरुद्ध कार्य करता है। इसका उद्देश्य सभी नागरिकों के जीवन को की जीवन जीवन में एक गुणवत्ता के रूप में उसको सुधारना है और इस प्रकार सामाजिक विकास एक नियोजित प्रक्रिया है जिसमें सामाजिक लक्ष्यों की पूर्ति की जाती है। तो बी एस डिसूजा ने इसको समझाते हुए परिभाषित किया है कि सामाजिक विकास वह प्रक्रिया है जिसके कारण अपेक्षाकृत सरल समाज एवं विकसित समाज के रूप में परिवर्तन होता है। सामाजिक विकास के जो मापदंड हैं, तो एल टी हॉबहाउस के अनुसार सामाजिक विकास के चार मापदंड उन्होंने बताए हैं, जिसमें आकार में वृद्धि, दक्षता में वृद्धि, पारस्परिकता में वृद्धि और स्वाधीनता में वृद्धि। आकार में वृद्धि, प्राणीशास्त्र के समान सामाजिक रचनाओं में भी परिवर्तन होता रहता है, ठीक। जैसे समूह है, समूह से समुदाय परिवर्तित होते हैं, समुदाय धीरे धीरे कस्बे में परिवर्तित होता है, तो ये आकार में वृद्धि के रूप में दर्शाता है कि सामाजिक विकास के में किस तरह से धीरे धीरे परिवर्तन होता है। दक्षता में वृद्धि, ठीक है, स्किल्स में वृद्धि होना, जैसे एक शिशु की शारीरिक वृद्धि के साथ साथ कुशलता में भी समान रूप से बढ़ोतरी होती है। साथ ही सामाजिक संरचना के तत्व अपने अपने निश्चित क्षेत्र में अधिक दक्षता और कुशलता के साथ काम करते हैं। पारस्परिकता में वृद्धि, विकास की प्रक्रिया पारस्परिकता को भी बढ़ाती है। स्वाधीनता में वृद्धि, विकास द्वारा आत्मनिर्भरता आत्मनिर्भरता बढ़ती है, जो स्वाधीनता की भावना उत्पन्न करती है और समाज के विकास की प्रक्रिया के साथ साथ सदस्यों के व्यक्तिगत, आर्थिक, राजनैतिक स्वाधीनताओं में भी वृद्धि होती जाती है। क्रांति का तात्पर्य क्या है? रिवॉल्यूशन, ठीक है। तो रिवॉल्यूशन, क्रांति शब्द अंग्रेजी शब्द के रिवॉल्यूशन का हिंदी अनुवाद है। क्रांति का मतलब होता है मौलिक रूप से त एवं तीव्र गति से होने वाले परिवर्तनों से इसको लिया गया है। जो तेजी से परिवर्तन होते हैं, जो वस्तु में अमूलभूत परिवर्तन ला देते हैं, ठीक है। जैसे आजादी के के पूर्व क्या था कि गुलाम था देश और धीरे धीरे एक क्रांतिकारी परिवर्तन आया, उसमें बदलाव आया समाज में, लोगों की सोच में परिवर्तन आया। तो यहाँ पे क्रांति का आशय वही चीज है कि जो वस्तु में या समाज में आमूलचूल परिवर्तन ला देता है। दूसरे शब्दों में अधिकारों या संगठनात्मक संरचना में होने वाला एक मूलभूत परिवर्तन है जो अपेक्षाकृत कम समय में ही घटित होता रहता है और सामाजिक परिवर्तन का एक के माध्यम क्रांति भी है। ठीक है, तो यहाँ पे भी बताया गया सामाजिक परिवर्तन क्रांति के द्वारा भी। किम्बॉल यंग ने उसको समझाते हुए बताया कि राष्ट्र राज्य विशेष के अंदर ही राज्य शक्ति का नए प्रकार की शक्ति व सत्ता द्वारा हथिया लिया जाना ही क्रांति है। ऑगबर्न एंड निमकाफ के अनुसार क्रांति संस्कृति में द्रुतगामी परिवर्तन है जो कुछ विस्तार के लिए होता है। नेक्स्ट है क्रांति के प्रकार। तो क्रांति के जो टाइप्स यहाँ बताए गए हैं, सबसे पहला है राजनीतिक क्रांति, दूसरा है आर्थिक क्रांति, फिर धार्मिक क्रांति, पारिवारिक क्रांति और राष्ट्रवादी क्रांति, संपूर्ण क्रांति, प्रतिक्रांति और सांस्कृतिक क्रांति, साथ ही साथ सामाजिक क्रांति। सामाजिक क्रांति का अर्थ और परिभाषा, समाज में व्याप्त धार्मिक अथवा सांस्कृतिक रूढ़िवादिता प्रथाओं को समाप्त करने का प्रयास करना ही सामाजिक क्रांति कहलाती है। किम्बॉल यंग के ने इसको परिभाषित करते हुए समझाते हुए बताया है कि क्रांति एक ऐसा आकस्मिक सामाजिक परिवर्तन है जो साधारणतया वर्तमान राजनीति व्यवस्था के बलपूर्वक उलट जाने से उत्पन्न होती है और जिसके परिणाम स्वरूप सामाजिक तथा कानूनी नियंत्रण में नए स्वरूपों की स्थापना हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सामाजिक क्रांति के कारण। तो इसमें क्या है, ये जो सामाजिक क्रांतियां होती हैं अचानक से होती हैं, ठीक है, और इनके मुख्य दो कारण बताए गए हैं, जिसमें पहला है वर्ग संघर्ष और वर्ग संघर्ष और असमानता। तो समाज और उसके संसाधनों पर नियंत्रण के लिए विभिन्न सामाजिक आर्थिक वर्गों के जो विरोधी समूह होते हैं उनके बीच क्या है, सत्ता का संघर्ष होता है और यहाँ पे तनाव उत्पन्न होता है। साथ ही साथ ये धीरे धीरे संघर्ष का रूप धारण कर लेता है। असमानता वर्ग संघर्ष का एक लक्षण है, लेकिन असमानता सत्ता में असमानता को भी प्रदर्शित कर सकती है। नियमों के तहत समान प्रतिनिधित्व या स्वतंत्र सरकार बनाने की इच्छा भी सामाजिक क्रांति का एक कारण बनती है। नेक्स्ट आता है सामाजिक गतिशीलता। सामाजिक गतिशीलता का अर्थ है मनुष्य के सामाजिक ढांचे में गति या मनुष्य के सामाजिक जो रूपरेखा संरचना होती है उसमें अंतर या प्रगति कह सकते हैं। इस दृष्टिकोण से सामाजिक गतिशीलता का आशय किसी सामाजिक ढांचे के अंतर्गत किसी व्यक्ति के सामाजिक स्तर या सामाजिक स्थान में होने वाले परिवर्तन से लिया गया। जैसे मानव की सामाजिक स्थिति, पद का उच्च या निम्न होना, सामाजिक गतिशीलता है। सेरोकिन ने बताया है कि सामाजिक गतिशीलता का जो अर्थ है वह सामाजिक समूह या स्तर के पुंज में किसी व्यक्ति का एक सामाजिक स्थिति से दूसरी सामाजिक स्थिति तक पहुंचना। तो सामाजिक गतिशीलता को प्रभावित करने वाले तत्व जो हैं, यहाँ पर पहला क्या है, किसी सामाजिक वर्ग में उपलब्ध सामाजिक पदों की संख्या में परिवर्तन होना, पदों की स्थिति में परिवर्तन होना, प्रसव दर की विविधता, सामाजिक ढांचा, शिक्षा और व्यावसायिक प्रतिष्ठा। ये क्या है, ये गतिशीलता को प्रभावित करने वाले। हमारा टॉपिक है सामाजिक नियंत्रण। तो सामाजिक नियंत्रण का अर्थ उस व्यवस्था से लिया जाता है, कुछ नियमों और कानून के द्वारा समाज में व्यक्तियों के व्यवहारों को नियंत्रित किए करना या किया जाता है। इस नियंत्रण से समाज में संघर्ष और तनाव की को दूर करना होता है। समाज से जो नियंत्रण क्यों किया जाता है कि समाज जो है संघर्ष और तनाव मुक्त रहे। नियंत्रण की इस धारणा ने समय समय पर बदलाव आता रहता है। आदिम तथा सभ्यता के शुरुआती दौर में इसका तात्पर्य केवल अपने समूह या अपने समूह की अन्य समूहों से रक्षा करने के लिए जो प्रधान या मुखिया होता था उसके आदेशों को स्वीकारना था या उसके आदेशों को मानना था। ऑगबर्न एंड निमकाफ ने इसको समझाते हुए बताया कि दबाव का वह प्रतिमान समाज के द्वारा व्यवस्था बनाए रखने और नियमों को प्रभावपूर्ण बनाने और उन्हें प्रभावपूर्ण रूप से लागू करने के लिए उपयोग किया जाता है, उसी को सामाजिक नियंत्रण कहते हैं। सामाजिक नियंत्रण के साधन, सामाजिक नियंत्रण के साधन क्या क्या है जिनसे हम समाज पर नियंत्रण रखते हैं, वो है पहला जिसमें है शिक्षण संस्थाएं। पहला है शिक्षण संस्थाएं, धर्म, नेता तथा नेतृत्व, नेतृत्व के द्वारा विचारों को नियंत्रित रखने के लिए महान नेताओं के विचार विचार जो होते हैं वो सदैव महत्वपूर्ण होते हैं। मनोविज्ञान के अनुसार उचित नेतृत्व सामाजिक नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। <coughs> धर्म क्या है? अलौकिक शक्तियों के डर से इंसान गलत काम करने के इससे बचता है, तो धर्म भी एक नियंत्रण का कार्य करता है। प्रथाएं, यह सामाजिक नियंत्रण का एक अनौपचारिक साधन है। यह यहाँ हम उन सभी आदर्शों और नियमों को सम्मिलित करते हैं जिसके अनुसार अधिक समय से लोग व्यवहार करते आ रहे हैं। हालांकि सभी जो प्रथाएं होती है, जो कल्चर, जो रीत रिवाज होते हैं, वो क्या है, उचित हो या जरूरी नहीं होता है, लेकिन फिर भी क्या है कि इंसान उसका मानता है, उसका पालन करता है। नेक्स्ट आता है नैतिकता। नैतिकता का संबंध व्यक्ति को उचित अनुचित का ज्ञान कराने से लगाया जाता है और इसके साथ यह व्यक्ति को चारित्रिक नियमों के अनुसार कार्य करने और मानवीय मूल्यों को बनाए रखने की प्रेरणा देता है।
नैतिकता के सिद्धांतों का पालन इसलिए भी किया जाता है क्योंकि यह न्याय, पवित्रता और सत्यता पर आधारित होते हैं। नेक्स्ट आता है परिवार। परिवार क्या है? गलत काम करने से रोकता है। परिवार के जो बड़े बुजुर्ग हैं वो हमें समझाते हैं क्या सही है क्या गलत है। तो परिवार भी इन सब का एक महत्वपूर्ण अभिकरण है, ठीक है। और परिवार ही हमको अपने रीति रिवाजों, अपने कल्चर, अपनी प्रथाओं के बारे में समझाता है, जिस, ठीक है। तो यहाँ पे परिवार हमको कल्चर के बारे में भी ज्ञान देता है, प्रथाएं क्या है, रीति रिवाज क्या है, हमें जो हमारा कार्य होना चाहिए उसी के अनुसार होना चाहिए, ये सारे दिशा निर्देश परिवार द्वारा ही प्राप्त होते हैं। तो परिवार एक बहुत महत्वपूर्ण अभिकरण है जो नियंत्रण करने का कार्य करता है सामाजिक नियंत्रण के लिए। नेक्स्ट आता है फिर राज्य में कानून। कानून भी जो भी असामाजिक कार्य होते हैं उनको रोकने में सहयोग प्रदान करता है। और सहकर्मी समूह, ठीक है, सहकर्मी समूह अपने सदस्यों को अनौपचारिक प्रतिबंधों के द्वारा नियंत्रित करता है और व्यक्ति के व्यवहारों को प्रारंभिक जीवन का अनुशासन जीवन पर्यंत प्रभावित करता रहता है, ठीक है। जो प्रारंभिक जीवन का अनुशासन होता है वो हमेशा बना रहता है, जो हम बचपन में सीखते हैं उसी को हम हमेशा फॉलो करते रहते हैं। आगे आते हैं हम अपनी चौथी इकाई पे, जिसका नाम है सामाजिक अंतःक्रिया और सामाजिक प्रक्रियाएं। सामाजिक अंतःक्रिया का जो अर्थ है, जब दो या दो से अधिक सदस्य आपस में एक दूसरे के साथ संपर्क में आते हैं, मिलते हैं, तब अंतःक्रिया की शुरुआत हो जाती है। इसके पहले भी हम अंतःक्रिया क्या होती है ये समझ चुके हैं। तो अंतःक्रिया के माध्यम से लोगों के मध्य विचारों, भावों का आदान प्रदान होता है, जिसके परिणाम स्वरूप लोग एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। एक व्यक्ति द्वारा की जाने वाली जो क्रियाएं होती हैं वो दूसरे हेतु उत्तेजना के रूप में कार्य करती हैं, और दूसरा जब उस क्रिया का विशिष्ट अर्थ समझकर उसके प्रत्युत्तर के रूप में जो क्रिया करता है वह अनुक्रिया कहलाती है। और उत्तेजना और अनुक्रिया दोनों ही अंतःक्रिया के लिए आवश्यक होती हैं, ठीक है। तो अंतःक्रिया क्या है? जब दो या दो सदस्यों के बीच क्रियाएं होती हैं परस्पर, जब वो मिलते हैं तो उनके मध्य जो क्रियाएं होती हैं वही अंतःक्रिया कहलाती हैं। ग्रीन हाउस सॉरी ग्रीन ने के अनुसार सामाजिक अंतःक्रिया के पारस्परिक प्रभाव हैं जो व्यक्ति एवं समूह अपनी समस्याओं को के समाधान के लिए लक्ष्यों की पूर्ति के प्रयत्न में एक दूसरे पर डालते हैं। ग्रिश ने बताया है कि सामाजिक अंतःक्रिया वह पारस्परिक प्रभाव है जो मनुष्य परस्पर उत्तेजना और अनुक्रिया के द्वारा एक दूसरे पर डालते हैं। तो सामाजिक अंतःक्रिया के प्रकार अब हम यहाँ पे समझेंगे कि कितने प्रकार हैं इसके। सामाजिक अंतःक्रिया के दो प्रकार होते हैं। पहला प्रत्यक्ष अथवा शारीरिक सामाजिक अंतःक्रिया और दूसरा है प्रतीकात्मक अंतःक्रिया। तो प्रत्यक्ष शारीरिक सामाजिक अंतःक्रिया के अंतर्गत शारीरिक रूप से संपर्क के द्वारा अलग-अलग तरीकों से प्रभावित होते हैं या ये प्रभावित करते हैं। इनमें दो या दो से अधिक व्यक्तियों की व्यक्तिगत शारीरिक क्रियाओं के मध्य संपर्क की भागीदारी जरूरी होती है। इसमें जैसे कुश्ती लड़ना, मुक्केबाजी, फुटबॉल, क्योंकि अकेले कोई भी व्यक्ति इस क्रिया को नहीं कर सकता है, इसके लिए किसी अन्य व्यक्ति का होना जरूरी होता है। तो ये प्रत्यक्ष और शारीरिक अंतःक्रिया के अंतर्गत आता है, जहां दो टीमों के मध्य मैच या दो सेनाओं के मध्य युद्ध शामिल है। प्रतीकात्मक अंतःक्रिया, इस प्रकार की अंतःक्रिया में भाषा एवं प्रतीक निहित होते हैं। मानव समाज में भाषा का जो संचार का सामान्य माध्यम है। भाषा क्या है? संचार का सामान्य माध्यम है और प्रत्येक समाज के लोग स्वयं की भाषा में आपसी संवाद करने हेतु तो एक सामान्य भाषा को साझा करते हैं, जो प्रतीकात्मक प्रक्रिया के रूप में जानी जाती है। यह भाषा द्वारा अपने विचारों एवं भावनाओं के ए, को एक दूसरे के आ, सामने रखते हैं या एक दूसरे तक पहुंचाते हैं। यह प्रक्रिया दो व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक प्रक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट है सामाजिक प्रक्रिया। सामाजिक प्रक्रियाएं प्रायः समाजशास्त्र को सामाजिक संबंधों एवं समाज के ढांचे के निर्माण करने वाली विभिन्न इकाइयों का अध्ययन माना जाता है। यह माना जाता है सामान्यतः कि समाज, जो समाज शास्त्र के अंतर्गत संबंधों या सामाजिक ढांचों का ही अध्ययन होता है। वस्तुतः जिन सामाजिक संबंधों से समाज का निर्माण होता है वह किसी अंतःक्रिया का ही परिणाम होता है। ठीक, अंतःक्रिया के माध्यम से ही सामाजिक संबंधों का निर्माण होता है। इसका अर्थ यह है कि जब स्वयं की कुछ आवश्यकताएं पूरी करने के लिए व्यक्ति एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, मिलते हैं, बात करते हैं, तो वो क्या है, वो पारस्परिक अंतःक्रिया करते हुए एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं, एक दूसरे के विचार को समझते हैं। इस क्रिया के परिणाम स्वरूप उनके मध्य कई प्रकार के संबंध स्थापित होते हैं। बीसेंस तथा बीसेंस के अनुसार सामाजिक प्रक्रियाओं का तात्पर्य अंतःक्रियाओं के विभिन्न स्वरूपों से होता है। मैकाइवर एंड पेज ने भी इसे परिभाषित करते हुए बताया है कि एक प्रक्रिया का अर्थ परिस्थिति पहले से ही मौजूद शक्तियों की क्रियाशीलता के माध्यम से एक निश्चित तरीके से होने वाले निरंतर परिवर्तन से है। सामाजिक क्रिया के आवश्यक तत्व के सामाजिक क्रिया के जो आवश्यक तत्व हैं उनमें सबसे पहले आता है कि घटनाओं का एक रूप होता है। किसी भी घटना को सामाजिक प्रक्रिया नहीं कहा जा सकता, चाहे वह कितनी भी अधिक इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि सामाजिक क्रिया के लिए विभिन्न घटनाओं का एक क्रम में होना जरूरी होता है। नेक्स्ट है घटनाओं की पुनरावृत्ति। सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत घटनाएं कई बार घटित होती हैं और घटित होने वाली घटना को सामाजिक प्रक्रिया नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ घटनाओं की पुनरावृत्ति आवश्यक होती है। उदाहरण के लिए किसी के साथ एक अवसर पर सहयोग करने को सामाजिक प्रक्रिया नहीं कह सकते, जब तक सामाजिक जीवन में सहयोग करने की घटना में पुनरावृत्ति ना हो, बार बार बारंबारता उसमें ना हो। नेक्स्ट है घटनाओं के मध्य संबंध होना। घटनाओं के मध्य संबंध सामाजिक प्रक्रिया में घटित होने वाले विभिन्न घटनाओं की जो प्रवृत्ति होती है वह भिन्न भिन्न हो सकती है। इसका क्षेत्र व प्रगति अलग अलग हो सकती है, लेकिन उन समस्त घटनाओं में संबंध होना अनिवार्य होता है। घटनाओं में संबंध न होने के से घटनाएं मात्र सामाजिक प्रक्रिया नहीं हो सकती। निरंतरता, सामाजिक प्रक्रिया के लिए घटनाओं की पुनरावृत्ति के साथ साथ उनमें निरंतरता भी आवश्यक है। विशिष्ट परिणाम, सामाजिक घटनाओं का अत्यंत महत्वपूर्ण पूर्ण तत्व परिणाम है। सामाजिक प्रक्रिया घटनाओं का एक वह क्रम है जो निरंतर, जिसमें निरंतरता बनी रहती है। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है सहयोगी संगठनात्मक प्रक्रियाएं। सहयोगी संगठनात्मक प्रक्रियाओं के अंतर्गत सहयोग, एकीकरण, सात्मीकरण, परसंस्कृति ग्रहण आदि शामिल है। ये क्या होती है? ये वह सामाजिक प्रक्रियाएं हैं जो समाज के एकीकरण और विकास में सहायता करती हैं और सामाजिक अंतःक्रिया की सहयोगी या सहगामी प्रक्रियाएं सकारात्मक प्रकार की अंतःक्रिया होती है। तो यहाँ सबसे पहला पॉइंट आता है सहयोग। सहयोग क्या है? सहयोग का अर्थ दो या दो से अधिक व्यक्तियों या संस्थाओं का मिलकर कार्य करना। ठीक है, सहयोग शब्द आते ही हम क्या हमारे दिमाग में आता है कि किसी की सहायता करना, किसी का साथ देना। तो यहाँ पे सहयोग का तात्पर्य दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं या संस्था है, उनका मिलकर कार्य करना सहयोग कहलाता है। सहयोग की प्रक्रिया के अंतर्गत जो ज्ञान है या जानकारी है उसका आदान प्रदान होता है। वर्तमान समय में सहयोग स्थानीय स्तर, राष्ट्रीय स्तर, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर देखने को मिलता है। सहयोग के अभाव में समाज का जो अस्तित्व है वह खतरे में पड़ सकता है या वो खत्म हो सकता है। समाज को सहयोग की आवश्यकता इसलिए भी पड़ती है क्योंकि समाज में चल रहे विभिन्न प्रकार की जो विघटनकारी प्रक्रियाएं होती हैं उनको सॉल्व किया जा सके। मेरिथ और एल्ड्रिज के अनुसार एक सहयोग समूह वह है जो लक्ष्य प्राप्त करने के लिए मिलजुल कर प्रयास करता है, जिसको सब चाहते हैं। तो सहयोग के प्रकार में, सहयोग के प्रकार जो मैकाइवर एंड पेज के अनुसार उन्होंने सहयोग के प्रकार बताए हैं, मुख्य रूप से दो दो रूपों में इन्हें उन्होंने वर्णित किया है। पहला है प्रत्यक्ष सहयोग और दूसरा है अप्रत्यक्ष सहयोग। प्रत्यक्ष सहयोग क्या है? ये आमने सामने का सहयोग प्रत्यक्ष सहयोग के अंतर्गत आता है, जिसमें व्यक्ति के मध्य आपसी संबंध होते हैं। अनेक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के साथ मिलकर किसी उद्देश्य को पाने के लिए, प्राप्त के करने के लिए प्रयास करते हैं। और प्रत्यक्ष सहयोग में व्यक्ति एक साथ मिलकर एक जैसा या समान कार्य करते हैं। जैसे खिलाड़ियों का जो समूह है अपने विरोधी टीम को हराने के लिए अपनी टीम के सदस्यों के साथ सहयोग करता है, तो वह प्रत्यक्ष सहयोग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है अप्रत्यक्ष सहयोग। अप्रत्यक्ष सहयोग में व्यक्ति के मध्य अंतःक्रिया का अभाव पाया जाता है। अप्रत्यक्ष सहयोग में व्यक्तियों का एक समान उद्देश्य होता है, लेकिन इसको प्राप्त करने के लिए वह अलग-अलग कार्य करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति किसी ना किसी कार्य में आ, मतलब उसकी स्किल्स होती है, कोई ना कोई कार्य वो बहुत अच्छे से कर सकता है। जैसे कार्यालय में विभिन्न कर्मचारियों के बीच पाया जाने वाला सहयोग अप्रत्यक्ष सहयोग का ही एक उदाहरण है। नेक्स्ट है एकीकरण। सामाजिक प्रक्रियाओं के अध्ययन से एकीकरण वह प्रक्रिया है जिससे एक समाज के प्रत्येक समूह के मध्य मने मनोभावों, संवेगों और व्यवहारों में सामंजस्य की जो स्थिति है वो दिखाई पड़ती है स्पष्ट रूप से। जैसे हमारे समाज में कुछ व्यापक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए सभी समूह, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इनके सब इनके मध्य क्या है, समान भावनाएं और प्रेरणाएं स्थापित हो जाएं, तो यह प्रक्रिया एकीकरण के को स्पष्ट करती है। लेकिन इस अर्थ में मतभेद पैदा होते हैं, आपसी तनाव पैदा होता है, क्योंकि विश्व के सभी समाजों में समान व्यवहार एवं मनोभावों की प्रवृत्ति नहीं पाई जाती। एकीकरण को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, जिसमें ऑगबर्न एंड निमकाफ ने एकीकरण को प्रभावित करने वाले जो कारकों को शामिल किया है, पहला है समूह का आकार, स्थानीय गतिशीलता, समरूपता।
व्यवस्थापन। व्यवस्थापन भी एक समाज सहयोगी प्रक्रिया है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति या समूह बदलती हुई परिस्थितियों के साथ समायोजन करते हैं। मानव के मन में प्रेम और द्वेष जैसी भावनाएं हमेशा रहती हैं, क्योंकि मनुष्य के मन में प्रेम भी होता है और द्वेष भी होता है दूसरे के लिए। तो प्रेम की भावना क्या है, सहयोग को विकसित करने का काम करती है, जिससे सामाजिक एकीकरण बढ़ता है। जबकि द्वेष की जो भावना है वो समूह के अंतर्गत संघर्ष को उत्पन्न करती है। मैकाइवर एंड पेज के अनुसार व्यवस्थापन शब्द विशेष रूप से उस प्रक्रिया को संदर्भित करता है जिससे मनुष्य अपने परिवेश के साथ सामंजस्य स्थापित करता है। नेक्स्ट पॉइंट है सात्मीकरण। शास्त्रीय दृष्टिकोण से यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे एक समूह दूसरे समूह के सामाजिक सांस्कृतिक तत्वों, जिसमें रीति रिवाज आ गए, परंपराएं हो गई, पहनावा हो गया, खान पान हो गया, ये इसके अंतर्गत आता, आते हैं, आदि को मतलब एक सीमा तक एक्सेप्ट करता है कि उस समय दोनों के में कोई स्पष्ट अंतर नहीं किया जा सकता। जैसे भारतीय समाज में अनेक संस्कृतियां हैं और प्रजाति समूह के सदस्य आते हैं तथा इन सभी ने एक समूह से दूसरे समूह के गुणों को धारण किया है। ठीक, तो परसंस्कृति ग्रहण क्या होता है? यह एक सामाजिक प्रक्रिया है और यह यह बताती है कि संस्कृति का विकास किस प्रकार से होता है। ठीक, कि संस्कृति किस प्रकार से विकसित होती है और वह कौन सी स्थितियां हैं जिसमें संस्कृति का विकास होता है, और ऐसे अनेक समूह एक दूसरे के गुणों को धारण करते हैं। जबकि सत्यता यहाँ पे यह है कि जब एक दूसरे से अलग-अलग संस्कृति वाले समूह में आपस में संबंधित होते हैं तो उनके विभिन्न सांस्कृतिक लक्षण एक दूसरे को प्रभावित करते हैं या आकृष्ट करते हैं। परिणाम स्वरूप एक या एक से अधिक समूहों के द्वारा पारस्परिक रूप से सांस्कृतिक विशेषताओं को धारण करने की जो क्रिया है वो शुरू हो जाती है। इसको परसंस्कृति ग्रहण कहते हैं। ठीक है, क्योंकि जब हम, जैसे हम शहरों में रहते हैं, शहरों में क्या है, नगरों में हर संस्कृति के लोग हमारे आसपास बसे हैं, तो कहीं ना कहीं हम उनके उस संस्कृति से प्रभावित होते हैं और वो हमारे ही एक जीवन में एक विशिष्ट स्थान प्राप्त कर लेती है। सहयोगी और विघटनकारी प्रक्रियाएं सामाजिक भेदभाव, विरोध और विभाजन की दिशा में विशेष योगदान देने वाली प्रक्रियाओं को विघटनकारी प्रक्रिया कहते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया की विघटनकारी प्रक्रिया नकारात्मक प्रकार की अंतःक्रियाएं होती हैं।
इन्हें समाज का विघटन कहा जाता है या समाज इस तरह की प्रक्रियाओं से विघटित होता है। यह समाज की प्रगति यह समाज की प्रगति और विकास में रुकावट पैदा करते हैं। तो विघटनकारी प्रक्रियाओं में जो निम्नलिखित प्रक्रियाएं हैं उसके अंतर्गत है प्रतिस्पर्धा, संघर्ष और प्रतिकूलन। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा। प्रतियोगिता लोगों को को अपने जीवन में विपरीत स्थितियों का सामना करने में लोगों को अपने जीवन में विपरीत स्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करती है। प्रतियोगिता आज हम देखते हैं कि हमें आगे बढ़ने के लिए कितनी प्रतियोगिताओं से होकर गुजरना पड़ता है या चुनौतियां को स्वीकार करना पड़ता है और चुनौतियां या परिवर्तन की स्थिति में दृढ़ता से उन चुनौतियों का सामना करना सिखाती है। ठीक है, प्रतियोगिता क्या सिखाती है? जो आ, समाज में उत्पन्न जो चुनौतियां हैं और आगे बढ़ने के लिए उन चुनौतियों से लड़कर आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, जो प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा के माध्यम से हम सीखते हैं। मैक्स वेबर ने बताया है कि प्रतिस्पर्धा क्या है? शांतिपूर्ण संघर्ष है। इन्होंने इसे एक संघर्ष का रूप दिया है। और बोगार्डस के अनुसार प्रतिस्पर्धा किसी एक वस्तु को पाने के लिए किया गया एक विवाद है, जो इतनी मात्रा जिसमें नहीं पाई जाती कि जिससे मांग को पूर्ति हो सके या मांग को पूरा किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा संघर्ष। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच या समूहों के मध्य समझौते की संभावना जहां नहीं रह जाती तो वहां विवाद की स्थिति बन जाती है, संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। जब व्यक्ति स्वयं के हितों को पूरा करने के लिए किसी दूसरे को हानि पहुंचाने लगते हैं, यह क्रिया समाज में संघर्ष की प्रक्रिया को उत्पन्न करती है। इस प्रकार संघर्ष एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए शक्ति का प्रयोग न करके व्यक्ति की इच्छाओं का दमन करता है। किंग्सले डेविस ने बताया है कि प्रतिस्पर्धा जब आदर्श नियमों की सीमा से बाहर निकल जाती है तब इस स्थिति को संघर्ष कहा जाता है। मैकाइवर एंड पेज ने भी इसको परिभाषित करते हुए कहा कि सामाजिक संघर्ष में वे सभी क्रियाकलाप सम्मिलित होते हैं जिसमें मनुष्य किसी उद्देश्य को पाने के लिए एक दूसरे से लड़ते हैं। अब आगे चलते हैं हम संघर्ष के प्रकार में। संघर्ष के प्रकार, संघर्ष को विभिन्न विद्वानों ने के विभिन्न विद्वानों ने अलग अलग रूप में परिभाषित किया है। जैसे मैकाइवर एंड पेज ने सहयोग को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप में विभाजित किया है और गिलिन और गिलिन ने संघर्ष को निम्नलिखित पांच रूपों में विभाजित किया है, जिसमें है वैयक्तिक संघर्ष, प्रजातीय संघर्ष, वर्ग संघर्ष, राजनीति संघर्ष, अंतरराष्ट्रीय संघर्ष। वैयक्तिक संघर्ष जब दो या दो व्यक्तियों के बीच विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है तो वो वैयक्तिक संघर्ष में आता है। प्रजातीय संघर्ष क्या होता है? प्रजातीय संघर्ष सामूहिक संघर्ष की श्रेणी में आते हैं। प्रत्येक प्रजाति अपने शारीरिक बनावट, रहन सहन, खान पान, कल्चर एक दूसरे से भिन्न होती है। ऐसे में वो एक दूसरे के संपर्क में जब आते हैं तो प्रायः उनमें एक संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, इसलिए इसे प्रजातीय संघर्ष कहा जाता है। वर्ग संघर्ष, वर्तमान समय में वर्ग संघर्ष में क्या हो रहा है, बढ़ोतरी बहुत तीव्रता से हो रही है। जब भी एक समूह अपने आप को श्रेष्ठ और दूसरे को निम्न समझने लगता है तो वहां इस प्रकार का संघर्ष देखने मिलता है। राजनीति संघर्ष, राजनीति संघर्ष तो हम सभी जानते हैं कि राजनीति संघर्ष क्रमशः दो रूपों में होता है। पहला विश्व के विभिन्न राष्ट्रों के मध्य और दूसरा है एक ही राष्ट्र के में विभिन्न राजनीतिक दलों के मध्य। नेक्स्ट पॉइंट है अंतरराष्ट्रीय संघर्ष। यह संघर्ष का ही एक भाग है। विभिन्न राष्ट्रों के बीच होने वाले मतभेद, युद्ध और अंतरराष्ट्रीय ये संघर्षों का ही उदाहरण है। इससे क्या है कि राष्ट्रों के प्रति तनाव उत्पन्न हो जाता है और वह अंतरराष्ट्रीय संघर्ष में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है प्रतिकूलन। प्रतिकूलन एक सामाजिक प्रक्रिया है जो प्रतिस्पर्धा और संघर्ष के मध्य उपस्थित रहती है। प्रतिकूलन पूर्णता ना तो प्रतिस्पर्धा है और ना ही पूरी तरह से ये संघर्ष है। यह एक ऐसी स्थिति है जो अन्य लोगों या कुछ समूहों में सांस्कृतिक तत्वों के के प्रति एक छिपा हुआ व्यवहार है। ठीक, यह व्यवहार जब घृणा में बदल जाता है तो वह क्या है, प्रतिकूलन की स्थिति पैदा हो जाती है। इसमें संघर्ष या विवाद की स्थिति नहीं होती है। प्रतिकूलन प्रकृति की जो विशेषताएं हैं, पहला है अनिश्चितता की स्थिति और दूसरा है अप्रत्यक्ष घृणा। अनिश्चितता की स्थिति में प्रतिकूलन की प्रकृति की मुख्य विशेषता यह है कि प्रतिकूलन के अंतर्गत हम किसी भी व्यक्ति, विषय या कार्यक्रम के बारे में एक निश्चित विचार या धारणा बनाने में सफल नहीं हो पाते हैं, तो इसमें एक अनिश्चितता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और अप्रत्यक्ष घृणा के अंतर्गत प्रतिकूलन की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता या लक्षण अप्रत्यक्ष घृणा है। प्रतिकूलन की प्रक्रिया के अंतर्गत व्यक्ति के मन में किसी व्यक्ति को या समूह के प्रस्ताव अथवा सिद्धांत, कार्यक्रम, विश्वास आदि के लिए जब संदेह उत्पन्न हो जाता है, संदेह पैदा हो जाता है, शंका उत्पन्न हो जाती है, तो उसके मन में इस उत्पन्न संदेह या शंका को ही हम अप्रत्यक्ष घृणा कहते हैं। इसका परिणाम यह होता है कि वह उस व्यक्ति या समूह के प्रति उपेक्षित व्यवहार करने लगता है या उपेक्षित व्यवहार को अपनाने लगता है। यहाँ पे हमारा फुल बुक जो रिवीजन है वो कंप्लीट होता है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों की जो आपको इस Full Book Revision में बताया है, समझाया है, वो आपके लिए एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल होगा। और इसी तरह आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिए।